लेक्चर को लेके चलेंगे, क्योंकि <clears throat> कल भी हम लेक्चर को स्किप कर कर, कर दिया था हमने ड्यू टू इबादत की रात। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने अपने लिए दुआ तो की होगी, साथ साथ मुझ नाचीज़ के लिए भी थोड़ी सी दुआएं की होंगी। चलें ज़्यादा नहीं, कोई तो दिल से निकली होगी ना थोड़ी सी दुआ, तो that's enough for me. अब आज का जो काम है उसको हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपको एक बात बता दूं कि प्लीज़ जितने भी Machine Learning के एल्गोरिथम और जो भी काम मेरे साथ आप कर रहे हैं उसको करते करते एक बात का ख्याल रखिएगा कि ये वाले जो नोट्स हैं ये आप अपने पास सेव रखें। उसकी रीज़न ये है कि बहुत ज़्यादा चीज़ें जो ऐसी हम डिस्कस करने वाले हैं आज और ऑनवर्ड्स अपने आने वाले लेक्चर्स के अंदर, जो आपको एक रिवीजन नोट्स के तौर पे भी काम देंगी जब आप Machine Learning की तरफ फर्दर मूव करेंगे। ठीक है, तो Machine Learning की तरफ जाने से पहले आपको मैंने एक एल्गोरिथम बनाने की लिस्ट बताई थी। मुझे कोई गिनती के छः लोगों ने सेंड की है वो लिस्ट, बाकियों ने नहीं की। सो I know आप लोग बिजी हैं, I know कि ईद के दिन पास पास है, I know कि आखिरी अशरा है और इसके अंदर लोग जो हैं वो काफ़ी बिजी भी हो जाते हैं, बट स्टिल अगर हम काम नहीं करेंगे तो ज़ाहिर बात है हमें ये तो किसी ने नहीं बोला कि आपने आखिरी अशरा में बिल्कुल ही काम नहीं करना, या तो आप बिल्कुल इत्तिकाफ़ पे बैठ जाए ना, दुनियादारी से बिल्कुल दूर हो जाए, फिर भी बात मानने को आती है, जैसे अक्सर लोग हमारे ग्रुप में से बैठे हैं इत्तिकाफ़ पे, लेकिन प्लीज़ साथ साथ काम करते रहें तो वो ज़्यादा बेटर हो जाएगा। तो विद इन टू मिनट्स हम स्टार्ट करने वाले हैं ताकि बाकी लोग भी आ जाएं। और अगेन मैं यही कहूँगा कि आज के लेक्चर के अंदर हमने चार से पाँच एल्गोरिथम इंशाल्लाह जो है वो देखने हैं, और हो सकता है वो चार से पाँच एल्गोरिथम बड़े जो हैं वो बेसिक से लेके एडवांस की तरफ हम जाएं, और साथ में उन चार से पांच एल्गोरिथम के जो इक्वेशंस हैं उनको भी देखें, क्योंकि मैथमेटिक्स मेरा प्लान है साथ साथ करवाने का, लेकिन बहुत ज़्यादा डीपली नहीं मैं जाऊंगा मैथमेटिक्स के अंदर, आ, मतलब बेसिक लेवल से हम स्टार्ट करेंगे। मुझे जब लगेगा कि आप आप लोगों को ज़रूरत पेश आ रही है मैथमेटिक्स की तो मैं वहाँ से आगे स्टार्ट कर दूंगा। ठीक हो गया, just give me one second, मैं सिर्फ और सिर्फ इसको लाइव करके ये ठीक है जी। तो ओके, यहाँ पे अब हमारे पास आज जो हम काम करने वाले हैं वो तीन चीज़ों पे मुश्तमिल होगा। अगर ये मेरी स्क्रीन जो है वो थोड़ी सी ठीक रहे यहाँ पे, यस। पहला काम हमने ये करना है आज, Machine Learning के एल्गोरिथम्स देखने हैं एमएल के, और जो पहला एल्गोरिथम हम देखने वाले हैं वो सिंपल लीनियर Regression, ठीक है। और सिंपल लीनियर Regression के हर एक वर्ड को अच्छे तरीके से समझ के हमने इसके अंदर जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं उन्हें क्लियर करना है आज, ठीक है। सेकंड जो हमारे पास एल्गोरिथम आएगा सिंपल लीनियर Regression के बाद मल्टी लीनियर Regression, ठीक है। हम हर एक एल्गोरिथम के बीच में पाँच पाँच मिनट की ब्रेक भी लेंगे ताकि आप खा पी के आएं या जो भी आपने काम करना है वो करें। उसके बाद पॉलिनोमियल आ जाएगा।
ठीक है। देन हम जाएंगे एक जिसके पीछे मैंने आपको लास्ट टाइम पे घुमा दिया था थोड़ा सा, अगर आपको पता है, नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ कि क्लासिफिकेशन का एक एल्गोरिथम है जिसे regression के अंदर गिना जाता है, आ, तो हम वो देखेंगे और उसके बाद हम डिफरेंट और किस्म की भी जो चीज़ें हैं वो देखेंगे, ठीक है। मुझे यहाँ पे सलमान भाई ने एक भेजी हुई है चीज़ कि माइंड मैप बना के क्लासिफिकेशन की, regression की और बाकी चीज़ों की सुपरवाइज्ड एल्गोरिथम। खैर, पॉलिनोमियल regression के बाद लॉजिस्टिक के बारे में मैं सिर्फ आपको बताऊंगा, यहाँ पे लिख नहीं रहा, वो क्लासिफिकेशन का एल्गोरिथम है, इस वजह से उसे वहां पे डिस्कस करेंगे। और अगली चीज़ जो हम करने वाले हैं वो है जी रिज regression, फिर लासो regression, लेजो regression या लासो regression, जो भी आपने बोलना बोल दें। ये पांच एल्गोरिथम हमारा मेन टास्क होगा आज का इंशाल्लाह। <coughs> और इसको हम कुछ कुछ ब्रेक्स की बेस पे इसको हम जो है वो करेंगे, मतलब पहला एल्गोरिथम किया, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर इस तरीके से आगे वाले करते जाएंगे, ठीक है जी। और आपने मेरा साथ इस तरीके से देना है कि आपने जो आपके पॉइंट्स आपको क्लियर हैं पहले से, आपने वो साथ साथ बताते जाने, हम उन चीज़ों को साथ साथ डिस्कस करते जाएंगे। सही हो गया। इन एल्गोरिथम्स के बेस के ऊपर हम इंशाल्लाह कुछ जो हमारे एनालिसिस है वो भी करेंगे और Python के अंदर इसकी कोडिंग भी साथ साथ करते जाएंगे ताकि आपको समझ आए कि सिर्फ regression नहीं हमने देखनी, हमने इस पे काम भी करना है, ठीक है। चलें जी, स्टार्ट करते हैं सिंपल लीनियर regression से। सिंपल लीनियर regression क्या होती है और ये regression क्यों कहा जाता है इसको, सिंपल लीनियर regression को? मैं रोजाना की बेसिस पे आपको एक चीज रिपीट जरूर करवाया करूंगा जो मैं शुरू से भी करवाता हूँ, उसका नाम है regression वर्सेस क्लासिफिकेशन। क्योंकि अक्सर औकात लोग बिल्कुल नए सिरे से आते हैं, उन्हें नहीं पता होता कि regression क्लासिफिकेशन क्या है, वो कहते हैं Machine Learning बताओ बाकी छोड़ो। तो regression और क्लासिफिकेशन का फर्क रोजाना आपको मैं बार बार याद दिलाऊंगा कि अगर हमने किसी नंबर को प्रिडिक्ट करना हो तो हमारे पास regression होती है, और अगर हमने किसी कैटेगरी को प्रेडिक्ट करना हो तो हमारे पास क्लासिफिकेशन होती है, ठीक है। Regression और क्लासिफिकेशन में यही मेन फर्क है, ठीक है। मतलब ये कि आपने अपना वाई देखना होता है कि वाई आपका क्या है। अब वाई कहाँ से आ गया उठ के, आपके कुछ कॉलम्स होते हैं जिसको इनपुट एंड आउटपुट कॉलम्स बोला जाता है, ठीक है। अगर ये सारे के सारे इनपुट कॉलम्स हैं तो इन्हें हम क्या बोलते हैं, कैपिटल एक्स। ये वाले जो हैं ये स्मॉल वाई, ये मैंने कैपिटल लिख दिया था, ये स्मॉल वाई है। तो कैपिटल एक्स और स्मॉल वाई के बेस पे आप regression, क्लासिफिकेशन और इस तरह के टास्क जो है उन्हें परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद होना चाहिए regression और क्लासिफिकेशन में क्या फर्क है। अब regression और क्लासिफिकेशन के बाद जो अगली चीज आती है वो क्या है जी, क्लस्टरिंग। क्लस्टरिंग का तो पता है ना क्या है।
क्लस्टरिंग क्या होता है कि एक जैसे कलर्स या एक जैसे ग्रुप्स को इकट्ठा कर देना, तो उसको हम बोलते हैं क्लस्टरिंग। इसकी एक मैंने एग्जांपल आपको लास्ट टाइम बताई थी, अपना साइकिट लर्न की एक जो मैंने आपको बोला था कि ये ए थ्री पे प्रिंट करके सामने लगाएं। बाय द वे अगर आप में से किसी ने लगाई है तो यकीन माने बहुत खुशी की बात है, किसी ने नहीं लगाया प्रिंट करके तो फिर भी खुशी की बात है, ये आपकी मर्जी है, ठीक है। और आगे काम करते हैं। अच्छा, कुछ लोग चैट में ना बाद में ऑरेंजेस की कर रहा होता हूँ, वो मुझे मैंगोज आंसर दे रहे होते हैं, तो प्लीज़ आप लेक्चर पे ज़रा फोकस किया करें। बाद में इंशाल्लाह जो गुफ्तगू वाला काम है वो इंशाल्लाह बाद में हम करते रहेंगे और इन चीज़ों पे हम फोकस करके आगे काम को मूव करते जाएंगे। लेकिन जब जिस चीज़ की बात हो रही हो तो अगर हम उस पर फोकस रखें ना तो सबका फ़ायदा है इसमें, ठीक है। वरना मेरा रिएक्शन थोड़ा सा इधर को जाता है तो वो काम ख़राब होता है। वरना आपको पता है मैं अक्सर औकात क्वेश्चंस के आंसर साथ साथ देता रहता हूँ, तो, तो sometimes it's not good for for everybody जो यहाँ पे हमारे साथ काम कर रहे होते हैं। सो प्लीज़ आप ऐसा किया करें कि जब भी कोई काम हो चैट में सिर्फ टू द पॉइंट जो बात है वो किया करें, ठीक है। ओके, अच्छा जी, सिंपल लीनियर Regression की कुछ शराइत हैं और हर एक एल्गोरिथम की कुछ शराइत हैं। एल्गोरिथम क्या है आज के इस लेक्चर में आपको समझ आ जाएगी, Machine Learning क्या है वो भी समझ आ जाएगी, और आपको प्रेडिक्शन कैसे करते हैं वो भी समझ आ जाएगी बड़ी आसानी के साथ, ठीक है। इसकी पहली शर्त क्या है सिंपल लीनियर Regression की? एस एल आर में से बोल रहा हूँ, अपना नाम मैंने रखा है ताकि आपको याद रहे। इसके अंदर एक एक्स और एक वाई होता है, यानी कि एक इनपुट एक आउटपुट, यानी कि एक फीचर और एक लेबल, ठीक है, समझ आ गई। और ये दोनों न्यूमेरिक होंगे, दोनों ही न्यूमेरिक होंगे, ये इसकी शर्त है, ठीक है। दोनों ही न्यूमेरिक होने के बाद एक डिपेंडेंट होगा, एक इंडिपेंडेंट होगा। डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट का फर्क आपको पता है ना, तो इसमें से कौन सा डिपेंडेंट होना चाहिए और कौन सा इंडिपेंडेंट होना चाहिए, आपको क्या लगता है? जी, एक्स जो है वो इंडिपेंडेंट, यूजुअली वाई डिपेंडेंट होता है इसमें, ठीक है। ये इतनी सी बात के अंदर Machine Learning का जो पहला एल्गोरिथम है सिंपल लीनियर Regression, उसकी जो चीजें हैं वो हमें क्लियर हो जाती है, ठीक है। वाई क्यों डिपेंडेंट है, उसकी रीजन क्या है? Because we have to predict y based on x, ऐसा ही है।
इस वजह से उसे हम डिपेंडेंट रख रहे हैं। ये आपको समझ आ गई होगी। अब अगली बात करते हैं इसी की बेस पे, एक्स और वाई, इन दोनों की बेस पे एक्स क्या है, इनपुट, और वाई आउटपुट। इनपुट आउटपुट का आपको नहीं पता तो आप ये दो वाले एक कॉलम आपके पास आते हैं एक डेटा फ्रेम के, एक्स यहाँ पे है, ये वाई है। एक्स के अंदर अगर आपका फूड रख दिया जाए और वाई के अंदर आपका वेट रख दिया जाए तो आपको समझ आ रही होगी कि फूड की बेस पे हम वेट को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। फूड इंडिपेंडेंट है, यानी कि वजन पे फूड का इन्हिसार नहीं है, ठीक है, लेकिन वजन का इन्हिसार फूड के ऊपर है, जिसे हम डिपेंडेंट या इंडिपेंडेंसी बोलते हैं, ठीक है। तो इस वजह से हम एक्स और वाई को ड्रॉ करते हैं। अच्छा, दोनों न्यूमेरिक होंगे तो प्लॉट कौन सा बनेगा? सिंगल कॉलम एक्स और सिंगल कॉलम वाई, दोनों न्यूमेरिक होंगे तो हमारे पास प्लॉट क्या बनेगा? पॉसिबिलिटी किसकी है सबसे पहले प्लॉट की, वो है स्कैटर प्लॉट। एक्स यहाँ पे हम रखते हैं, वाई यहाँ पे रखते हैं। एक्स को एक्स एक्सिस बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पे जो है ये एक्स एक्सिस है, यहाँ पे है हमारा वाई एक्सिस। अब अक्सर औकात लोग इससे परेशान होते हैं, ये जो वाई है ना, ये वाई एक्सिस का, वाई एक्सिस वाला वाई नहीं है, ये फीचर्स वाला वाई है। एक्स जो है वो एक्स एक्सिस वाला एक्स नहीं है, ये सॉरी ये लेबल्स वाला वाई है, ये फीचर्स वाला एक्स है। मैं थोड़ा उल्ट कर गया, ये लेबल्स वाला वाई है, ठीक है। यहां तक समझ आ गई बात की। अब यहाँ पे स्कैटर प्लॉट के अलावा भी और भी प्लॉट बन सकते हैं, लेकिन हमने स्कैटर प्लॉट क्यों बनाना उसकी रीजन अभी देखते हैं। हमने यहाँ पे स्कैटर प्लॉट इस वजह से बनाना है क्योंकि दोनों न्यूमेरिक है। हिस्टोग्राम बनता है एक कॉलम का, स्कैटर प्लॉट बनेगा दो न्यूमेरिक चीजों का। कैसे? अगर आपके एक्स की वैल्यू और वाई की वैल्यू क्रॉसपॉन्ड हो रही हो तो हम उसकी बेस पे ये पूरा प्लॉट बना सकते हैं, राइट? ऐसे ही है। अगर मैं इसी को एक इक्वेशन में आपको दिखाऊं या कुछ पॉइंट्स की बेस पे दिखाऊं तो कुछ ऐसे चलेगा ये काम। ये हमारे पास कुछ पॉइंट्स बनेंगे और उन पॉइंट्स की बेस पे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारा डेटा कहाँ पे आना है। मैं इसको थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ ताकि आपको सही से नजर आए। ये फॉर एग्जांपल मेरे पास दो पॉइंट्स हैं, मैं ये कलर डिफरेंट सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये मेरे पास दो पॉइंट है, एक ये वाला एक्स एक्सिस से यहाँ पे जाएगा, वाई पे यहाँ पे जाएगा। तो अगर ये भी वन है, ये भी वन है, तो वन कॉमा वन यहाँ पे ये दोनों इस पॉइंट को बना रहे हैं। साइज बेशक उसका बड़ा है, ठीक है। तो जब भी हम किसी भी स्कैटर प्लॉट के कोऑर्डिनेट्स गिनते हैं तो एक्स कॉमा वाई होता है, एक्स कॉमा वाई यानी कि एक्स एक्सिस की वैल्यू और वाई एक्सिस की वैल्यू, फिर जाके एक पॉइंट बनता है वहां पे। इसका अगर हम ड्रॉ करें तो इसका कुछ इस तरीके से बनेगा पॉइंट। तो स्कैटर प्लॉट करता क्या है बेसिकली, आपके एक्स और वाई के पॉइंट्स की बेस पे इस चीज को ड्रॉ करता है, ठीक है। इसी वजह से हम इसको स्कैटर प्लॉट बोलते हैं, ठीक है। और आप एक पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स इजीली निकाल सकते हैं कुछ इस तरीके से, सही है। अब होता क्या है, आप Python के अंदर या किसी भी चीज के अंदर दो वेरिएबल्स को कोड करने के बाद उनको ड्रॉ करते हैं। जैसे आप ड्रॉ करते हैं फिर आप क्या करते हैं, उसमें से एक ट्रेंड लाइन गुजारते हैं, समथिंग लाइक दिस। ये ट्रेंड लाइन क्या करती है? ये ट्रेंड लाइन हमें बताती है कि based on the X and Y आपके पास कौन सा एक मॉडल बन रहा है। ये जो लाइन है ये असल में यहाँ पे सिंपल लीनियर मॉडल है, लीनियर मॉडल जिसे हम बोलते हैं। और ये लाइन क्या करती है, बेसिकली हमें एक आइडिया देती है और एक्स और वाई को ड्रॉ करने के बाद इसका ट्रेंड क्या बन रहा है। आपने देखा था ना ईडीए के दौरान हमने स्कैटर प्लॉट बनाया और उसके अंदर हमने ट्रेंड लाइंस भी बनाई थी, ठीक है। हम यहाँ पे ट्रेंड लाइंस बना रहे होते हैं। ये जो ट्रेंड लाइन है ना, ये एक इक्वेशन देती है और ये वाली इक्वेशन जो है ये हमारा एक मॉडल होता है। हम इस इक्वेशन के साथ प्रेडिक्ट कर सकते हैं वाई को। इसका मतलब ये है कि अगर हमारे पास फॉर एग्जांपल ये इक्वेशन आती है two x is equal to Y, तो ये भी तो एक मॉडल है ना, लीनियर मॉडल। कैसे? अगर x की वैल्यू मेरे पास दो है तो y की कितनी हुई? अगर x की वैल्यू मेरे पास दो है यहाँ पे तो y की कितनी होगी? चार, ठीक है। अगर x की वैल्यू चार होगी तो y की कितनी हो जाएगी यहाँ पे? आठ। तो ये एक लीनियर मॉडल है। अगर आपको लीनियर मॉडल का मैं बताऊं तो ये भी एक लीनियर मॉडल है, ठीक है। कैसे मॉडल है ये? लीनियर अलजेब्रा जब आप पढ़ेंगे ना, इसके अंदर ये आपको चीजें क्लियर होंगी। बाय द वे हमने मैथमेटिक्स की एक सीरीज स्टार्ट की हुई है, उसके अंदर हम ये चीजें बता रहे हैं बाकायदा कि लीनियर इक्वेशंस क्या आती हैं, लीनियर अलजेब्रा क्या आता है, लीनियर इक्वेशंस किस तरीके से बनती हैं, ठीक है। अब ये जो left side of this equation है ना, अगर हम इसको ऐसे रख रहे हैं तो ये राइट साइड हो जाएगी ना। मतलब ये कि y को प्रिडिक्ट करने के लिए x के साथ हम जो भी चीजें साथ में लिखते हैं वो इस लाइन से निकल रही हैं वो चीजें, ठीक है। और ये वो लाइन ड्रॉ करने के बाद हमें पता चलता है वो चीजें कौन कौन सी हैं। समझ आ गई बात की? ये लाइन हमें एक इक्वेशन देती है बेसिकली। अब इस लाइन को हम खुद ड्रॉ नहीं करते, पुराने जमाने में लोग खुद ड्रॉ करते थे, अब हम कंप्यूटेशन के थ्रू इसको ड्रॉ करते हैं। समझ आ गई बात की? नाउ इस लाइन का मेन मकसद क्या है? ये लाइन जो है इसका मकसद है अपने ये वाले रिश्तेदारों को खुश रखना, सभी के सभी को। एक भी नाराज हो गया तो पवाड़ा पै जाना है। तो इस लाइन ने ये सारे रिश्तेदारों को खुश रखना है। ये जो पॉइंट्स है ना एक्स और वाई के, ये सभी के सभी खुश कैसे होंगे? जब सभी के सभी को इक्वल प्रायोरिटी पे ये लाइन रखेगी।
इक्वल प्रायोरिटी क्या है कि अगर एक चाचू को ज्यादा बैठने के लिए सराहना दिया तो दूसरे चाचू को भी अच्छा सराहना मिले। ये ना हो कि एक चाचू को सराहना दे दिया, दूसरे को मतलब खेस तक नहीं दिया, और वो पुआंदे पे बैठा हुआ है। पुआंदे क्या आते हैं, मतलब चारपाई की दूसरी साइड पे जहाँ पे सर नहीं आता ना, पाँव आते हैं। तो सिमिलर चीज ये है कि इसने ये रिश्तेदार हैं इसके, इसको खुश करना है। अब ये लाइन बेचारी क्या है, बेसिकली ये लाइन वो चीज है जो जनरलाइज करती है पूरे के पूरे ट्रेंड को इन पॉइंट्स के दरमियान में। अब इस ट्रेंड को कैसे बनाया जाता है मैं अभी आपको बताता हूँ। अगर ये लाइन यहाँ पे हो तो इसका ये वाला जो साइड है वो डिफरेंट होगी। अगर यही लाइन इस तरीके से हो तो ये जो इसकी इक्वेशन है y इज इक्वल टू ये हो सकती है टू एक्स प्लस थ्री, सही है, जैसे लाइन ये टिल्ट करनी है। और अगर ये और भी टिल्ट हो जाए कुछ इस तरीके से तो ये लाइन डिफरेंट इक्वेशन देगी, और अगर ये लाइन इस तरीके से टिल्ट हो जाए तो ये लाइन और भी डिफरेंट इक्वेशन देगी, सही है। अब ये बेचारी लाइन पंगे में पड़ी हुई है कि कैसे सभी को खुश रखा जाए, ठीक है। अब ये क्या करती है, फिर कहती है अच्छा ठीक है, मैं एक जगह पे खड़ी होती हूँ और वो जगह मैं ऐसी डिसाइड करती हूँ जहां पे सब के सब मिनिमम खुश रहें। उस पॉइंट को हम बोलते हैं मिनिमम स्क्वेयर्ड रेजिडुअल एरर। मतलब ये कि लाइन एक ऐसी पोजीशन पे आ जाती है जहां पे लाइन से डिस्टेंस ये वाला सभी का मिनिमम हो जाता है, पॉसिबल मिनिमम, ये जो डिस्टेंस है, ठीक है। क्यों ये डिस्टेंस हम चेक कर रहे हैं? क्योंकि ये वाली लाइन ने ना हमें जनरलाइज मॉडल देना है, और अगर एक भी नाराज हो गया ना उसने खींच के अपनी तरफ लाइन कर लेनी है, वेट्स अपनी तरफ कर लेने हैं। तो यार ये लाइन जो है असल में सभी की सभी फुप्पुओं को खुश रखने के लिए बना रही है, समझ रहे हैं आप? ये समझ लिया कि ये लाइन वो भतीजा है जो सारी फुप्पुओं को खुश रखने में लगा हुआ है, ठीक है। अगर एक भी नाराज होगी ना तो भाई आप कुछ नहीं कर सकते फिर। सो दैट्स पॉइंट, जो वो वाला पॉइंट है ना, ये इन सभी लाइंस का डिस्टेंस को कम करने का, वो ढूंढना बहुत मुश्किल है। और आजकल कंप्यूटर ने जिंदगी आसान कर दी है। अब आप खुद चेक करें, ये वाली लाइन यहाँ से गुजर रही है ना, इसका डिस्टेंस इससे मिनिमम है, जो दूर वाले हैं उसका भी मिनिमम है। अगर आप इसको थोड़ा सा और टिल्ट करेंगे ना, इसका ज्यादा हो जाना है, इसका मिनिमम हो जाना है। तो बेस्ट फिटेड लाइन क्या होती है? Best fitted line is a line where the distance between the points and the line are minimum. जो डिस्टेंसेस है ना उसके मिनिमम हो। अब एक और मसला आ जाता है, ये जो ऊपर वाले पॉइंट हैं इनका डिस्टेंस हमें y, मतलब यहां से अगर मैं इसको ड्रॉ करूं <coughs> सॉरी, तो ये डिस्टेंस इतना सा बनता है, ठीक है। अगर गौर किया जाए, मैं सिर्फ आपको चेक करवा रहा हूँ कि अगर मैं इसको ड्रॉ करूं यहां से, या अगर लाइन को मैं यहां से ड्रॉ करूं तो इसका डिस्टेंस कुछ इस तरीके से यहां से इतना बन जाएगा। लेकिन जो नीचे वाले पॉइंट्स हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल दूं यहाँ पे ये वाली, तो ये वाला डिस्टेंस माइनस में नहीं हो जाएगा ऊपर से नीचे की तरफ, ऐसे ही है। मतलब अगर इसका ऊपर की तरफ डिस्टेंस लिया जाए तो ये प्लस में होगा, नीचे वाला माइनस में हो जाएगा। इसी वजह से हम इस लाइन के डिस्टेंसेस को या रेजिडुअल एरर्स को स्क्वेयर लेते हैं, स्क्वेयर कर लेते हैं, ताकि नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव कर दिया जाए। समझ आ रही बात की? अब आपने दो चीजें याद रखनी है, लाइन को बेस्ट फिट करना है ताकि सभी का डिस्टेंस मिनिमम हो, मतलब उससे ज्यादा सिर्फ खामोशी, ठीक है। और अगली चीज, एक बहुत अच्छी एग्जांपल आई है, इमरान भाई कहते हैं कि ये लाइन वो वाले, वो वाला बंदा है या बंदी है जो शादी वाले दिन देग पे बैठी होती है कि सभी को बराबर की बोटियां जाएं, किसी को एक लेग पीस चला गया, दूसरे को गर्दन वाली बोटी चलेगी ना, उसने नाराज हो जाना है। सो एग्जैक्टली वही एक्सप्लेनेशन यहाँ पे दी जा सकती है। तो आप ये समझ लें कि आपके पास ये लाइन का स्क्वायर, हम इस वजह से डिस्टेंस का स्क्वायर लेते हैं। अब इस पूरी चीज को हम बोलते क्या हैं, ये लाइन हमने ड्रॉ करनी, इसको बोलते हैं best fitted line. Best fitted line कौन सी लाइन होती है, जरा गूगल करेंगे कि सिंपल लीनियर Regression में बेस्ट फिटेड लाइन कौन सी लाइन होती है, गूगल करेंगे आप प्लीज। बेस्ट फिटेड लाइन वो लाइन होती है जो सम ऑफ स्क्वेयर्ड एरर्स को मिनिमाइज कर दे, मिनिमम रखे। अब वो कैसे बनती है आपको वो मैं दिखाता हूं। अगर मैं ये तीन लाइनें आपको लगा के दिखाई हैं, यहां पे y हो b के इक्वल, ठीक है, और ये वाला जो पॉइंट है ये x1 और y1 कोऑर्डिनेट है। x और y कोऑर्डिनेट जो मैंने पहले आपको बताया ये वन पॉइंट है, यानी कि पहला पॉइंट उसके कोऑर्डिनेट्स हैं। समझ आ रही है? x1 कॉमा y1, यानी कि ये वन पॉइंट है, इसका x1 एंड y1 है। ये टू होगा तो इसका क्या होगा, x2 कॉमा y2, ठीक है, कोई मुश्किल बात तो नहीं है ना यहाँ तक। ये थ्री है तो इसका क्या होगा आपको पता है, ये फोर है तो इसका क्या होगा ये भी आपको पता है, फाइव सिक्स। तो अगर सिक्स पॉइंट है, ये उनके कोऑर्डिनेट्स हैं, ये y is equal to b हमने कर दिया है। मैं सिंपली आपको समझाने की बात कर रहा हूँ। अब y is equal to b किया हमने, जब हमने डिस्टेंस मापना है तो हम किस तरीके से मापेंगे? B वो वाला पॉइंट है जो यहां पे है और ये वाला पॉइंट y का कौन सा है, y1। तो हमारे पास जो एरर आती है, डिस्टेंस आता है, वो क्या है, b माइनस वाई वन, राइट। कैसे? ये b है टोटल और ये है y1। तो अगर हमने ये वाला डिस्टेंस मापना है तो हम इसमें से ये वाला निकाल नहीं देंगे, b माइनस वाई वन, ठीक है, बेसिक मैथमेटिक्स है। तो मैंने वही बात की, इसको मैंने एरर को कुछ इस तरीके से लिख लिया, b माइनस वाई वन, राइट। पहले पॉइंट की कितना डिस्टेंस है लाइन से, सही हो गया। अब अगर मैं दूसरे पॉइंट का लिखूं तो b माइनस वाई टू, तीसरे का लिखूं b माइनस वाई थ्री, चौथे का लिखूंगा b माइनस वाई फोर, पांचवें का लिखूंगा b माइनस वाई फाइव, छठे का लिखूंगा b माइनस वाई सिक्स, राइट। जैसे मैंने आपको यहां पे बताया था कि पॉइंट्स के नंबर्स अगर लगाए जाएं तो वो ऊपर है या नीचे है, हमने b माइनस ही लिखना है, सही है। तो जब मैं b माइनस लिखता हूं, कुछ पॉइंट्स के एरर्स हमारे पास माइनस में आ जाते हैं और वो सम सम एरर को माइनस में ले जाते हैं और एक दूसरे को कैंसिल आउट करना स्टार्ट कर देते हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूं। अगर यहाँ पे मेरे पास पहली का आंसर आता है फॉर एग्जांपल माइनस टू, मैं एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है, प्लस प्लस फोर, ये वाला प्लस फोर है तो इसको मैं प्लस को काट देता हूँ, फोर आ गया, plus five minus six plus seven minus eight, कुछ इस तरीके से लिखता हूँ। इसका आंसर हम अगर देखें तो ये बनता है माइनस के हमारे पास आठ और आठ सोलह हो गए, प्लस के हमारे पास सात पांच बारह और चार सोलह, तो ये एंड पे हमारे पास कितना बचता है, जीरो। तो अगर हमारे पास ये जीरो बचेगा तो हम तो कभी भी एस्टिमेट नहीं कर सकते ना बेस्ट फिटेड लाइन को। और यही वजह है कि हम स्क्वायर ले लेते हैं।
जैसे हम स्क्वायर लेते हैं, जो माइनस वाली वैल्यूज है वो भी प्लस हो जाती हैं, और वो जब हम sum of squared of mean error, यानी कि sorry sum squared from the line to the point, वो हम लेके हमारे पास जो वैल्यू होती है ना उसको मिनिमाइज करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। और इन चीजों को बोलते हैं स्क्वायर्ड एरर्स। स्क्वायर्ड एरर, ये स्क्वायर है, ये एरर हमने फाइंड की थी, राइट। स्क्वायर्ड एरर लेके हम उसको लिख लेते हैं। इसको लिखने के बाद हमारे पास जो वैल्यू सबसे मिनिमम होती है ना, वो बेस्ट फिटेड लाइन को शो करती है। हम वो कैसे कैलकुलेट करते हैं, हमने ये काम करना होता है। चले मैं अभी आपको बताता हूँ क्या चीज है। ये जो एरर है हमारे पास, ये कैसे कैलकुलेट हो रही है, जिसको मैं डिस्टेंस बोल रहा हूँ, ये हमारे पास है वाई प्रिडिक्टेड, ठीक है। ये जो हमने लाइन लगाई है इसकी बेस पे वाई प्रिडिक्टेड बनना है। ये हमारे पास है ओरिजिनल वैल्यू, तो जो इसका डिस्टेंस है वो एरर नहीं होगी हमारे पास। मैं एक मिसाल देता हूँ, यहाँ पे हम जो प्रिडिक्ट कर रहे हैं ना मॉडल के थ्रू, उसकी वैल्यू यहाँ पे आ रही है सिक्स, एक मिसाल दे रहा हूँ, लेकिन एक्चुअल वैल्यू इसकी एट है। ये जो पॉइंट की वैल्यू है ये हमारे पास एट है, एक्चुअल वैल्यू इसकी एट है, लेकिन हम लाइन की बेस पे कह रहे हैं ये सिक्स है। तो ये वाई प्रेडिक्टेड से वाई एक्चुअल के डिस्टेंस को हम एरर बोलते हैं। यानी कि आप कोई बात करें और वो बात एक्चुअल से कम हो या ज्यादा हो, फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे पूछता हूँ आज कितनवा रोजा है, आप बताएंगे कितनवा रोजा है? कोई बता सकता है आज कितनवा रोजा है? अट्ठाईसवां। कुछ लोग कह रहे हैं सत्ताईसवां। जो इफ्तार किया वो कितनवा रोजा था? सत्ताईसवां, ठीक है। अब मेरी बात सुने, अगर मैं इसको बोल दूं उनतीसवां रोजा था तो आप क्या कहेंगे कि ये दो एक्स्ट्रा बता रहा है, दो की एरर है। यही वैल्यू है कि जब भी आप एरर को देखते हैं आप वाई प्रेडिक्टेड से वाई एक्चुअल का डिस्टेंस देखते हैं। समझ आ गई बात की? तो हमने जब जनरलाइज्ड लाइन बनानी होती है तो हम एरर्स को इस तरीके से काउंट करते हैं। इसको फर्दर मैं अभी एलेबोरेट करता हूं, आप ये वाली चीज पहले देखें। अब ये जो हम चीज कैलकुलेट कर रहे हैं ना ओरिजिनल से इसका डिस्टेंस लाइन का, इसको हम रेजिडुअल बोलते हैं और हम इसको एरर्स भी बोल सकते हैं। बट रेजिडुअल का लफ्ज क्यों यूज होता है? क्योंकि हम ओरिजिनल लाइन से जितना रेजिड्यू बचता है ना पॉइंट का, उस वजह से हमें रेजिडुअल बोलते हैं। जब हम इन सभी को जमा करते हैं इसको हम बोलते हैं सम, जब हमने सभी को जमा कर लिया, ये वाला प्लस का साइन, इसको बोल दिया सम ऑफ स्क्वायर्ड, ये जो स्क्वायर लिया इसको स्क्वायर कर दिया। रेजिडुअल का मतलब है ये जो हमने एरर्स काउंट की थी b minus y six, b minus y one, ये रेजिडुअल है। इस वजह से इसको सम ऑफ स्क्वायर रेजिडुअल बोलते हैं। सम ऑफ रेजिडुअल भी बोल सकते थे अगर हम स्क्वायर ना लेते, लेकिन we have to take that one into account. अब होता क्या है, आपके पास ये सारी की सारी लाइंस ऐसे बन रही होती हैं और एंडलेस अपॉर्चुनिटीज हैं आपके पास लाइन को बनाने की, ठीक है। जो हमारे पास बेस्ट फिटेड लाइन का मैकेनिज्म है वो है least square method. Least square method का पता है किसी को, या लीस्ट स्क्वायर रिग्रेशंस का? ये बेसिकली आपकी बेस्ट फिटेड लाइन को बनाने के लिए होता है कि आपका सम ऑफ स्क्वायर्ड एरर्स या रेजिडुअल वो कम करे। ये मेथड होता है जिसके थ्रू हम इसको यूज करते हैं एंड एट द एंड हमारे पास जो लाइन है वो बेस्ट फिटेड लाइन आ जाती है। अब होता क्या है इससे, हम इसको किस तरीके से बनाते हैं? जब हमारे पास बेस्ट फिटेड लाइन आ जाती है ना एरर्स की बेस पे, वो लाइन हर पॉइंट से मिनिमाइज डिस्टेंस हमें बताती है और वो डिस्टेंस हम हाथ के साथ कैलकुलेट करना चाहें तो हम सभी को जमा करके भी ले सकते हैं, लेकिन कंप्यूटर हमें मदद करता है तो हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ती। एट द एंड हमारे पास लाइन की बेस्ट फिटेड लाइन के बाद एक इक्वेशन आ जाती है which is equal to y is equal to a x plus b, ठीक है। जो मैं पहले आपको बता रहा था ना y is equal to two x plus three, ये सेम वही चीज है जो मैंने आपको ऊपर बताई है। हमें ये इक्वेशन मिलती है इस लाइन के थ्रू और यही Machine Learning है। Machine Learning आपको एक लाइन बताती है, एक इक्वेशन बताती है जिसकी बेस पे आप प्रेडिक्शन करते हैं, ठीक है। समझ आ रही बात की? अब आगे चलते हैं। लीनियर Regression में बड़े कॉन्सेप्ट हैं, अभी आहिस्ता आहिस्ता आपको सारे क्लियर हो जाएंगे। ओके, आगे चलते हैं। अब कुछ जगहों पे आप इसे y is equal to beta naught plus x plus epsilon भी कहते हैं। ये तकरीबन वही चीज है। ये थ्री को आप यहाँ पे अगर लिख लें, ये वाली चीज को अगर यहाँ पे ले आए और एप्सिलॉन आपकी एरर हो जाए, तो आप इस तरीके से भी जनरलाइज लीनियर मॉडल जो है वो अपना बना सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे इस मॉडल के अंदर और जो हमने बनाया उसके अंदर फर्क क्या है, सिर्फ ये जो बीटा नॉट और बीटा वन हमने जो यहाँ पे बताए हैं, ठीक है। एक स्लोप है, एक इंटरसेप्ट है। अब इन दोनों चीजों को कैसे देखते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे हमारे पास अगर हम गौर करें, ये जनरलाइज इक्वेशन जो हमने बनाई है यहाँ पे y is equal to a x plus b, अगर हम इसको इस तरीके से स्क्वेयर्ड करके प्लस करेंगे तो हमें ये इक्वेशन जो है वो बेस्ट फिटेड लाइन के साथ हमें प्रेडिक्शन करने में हेल्प आउट करेगी हर पॉइंट की, जिसकी वजह से हम एरर का डिस्टेंस जो है वो माप, माप सकते हैं।
अब यहाँ पे ए जो है वो स्लोप है, दूसरा हमारा इंटरसेप्ट है। अब स्लोप और इंटरसेप्ट के बारे में हम बात करते हैं, ये दोनों चीजें क्या होती हैं, ठीक है। पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि स्लोप और इंटरसेप्ट एक दफा जरा इंटरनेट पे सर्च करें, and then I will show you कि किस तरीके से हम इसको बनाते हैं, कि स्लोप इसमें से क्या है और इंटरसेप्ट क्या है। जी चलें, अब मैं आपको बताता हूं कि स्लोप और इंटरसेप्ट क्या होता है। ये हमने लाइन लगाई हुई है जी यहाँ पे। इंटरसेप्ट का मतलब होता है कि किसी चीज का किसी चीज के साथ टकरा के एक पॉइंट को जनरेट करना, ठीक है। अब यहाँ पे ये लाइन ऐसे जा रही है, ये यहाँ पे वाई के साथ यहाँ पे टकराई है, ये जो पॉइंट है ना ये इसका इंटरसेप्ट है, और वो कितना है यहां से इसका डिस्टेंस ओरिजिन के साथ आप माप लेंगे। दिस इज कॉल्ड इंटरसेप्ट, और इसको हम बीटा नॉट भी बोलते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको पिछली यहाँ पे लिख के बताया कि इसकी इक्वेशन आप इस तरीके से भी बना सकते हैं कि y is equal to beta naught plus, अब ये जो है ये बीटा नॉट है, ठीक है, ये वाले इंटरसेप्ट का पॉइंट कि डिस्टेंस कितना है ओरिजिन से, ठीक है। और जो बीटा वन है वो स्लोप ऑफ एक्स है, वो किस तरीके से हम फाइंड आउट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास इस तरीके से एक पॉइंट यहाँ पे हो, या हम इस तरीके से इसको एक्स एक्सिस के इक्वल कर लें, और ये जो स्लोप हमारे पास आ रही है हम इसको अगर फाइंड आउट कर लें तो ये हमारे पास बीटा वन हो जाता है, ठीक है। स्लोप का मतलब कितनी टिल्टेड है वो। अगर यही स्लोप कुछ इस तरीके से होती तो हमारे पास स्लोप कितनी स्टीप होती, देख रहे हैं आप, ठीक है। अगर यही मैं इस तरीके से रखता तो ये स्लोप इसकी बिल्कुल थोड़ी सी थी, यहां से यहां तक, सही है। So you can actually measure that distance from that point to this point, तो ये बीटा वन हो जाता है। और असल में ये सारा काम आपको हाथों से करने की जरूरत नहीं होती, सब कुछ कंप्यूटर महाशय आपके लिए करके दे रहे होते हैं। समझ आ गई बात की? तो ये सिंपल सी सिंपल लीनियर Regression है जिसको मैंने आपको बताया। अब इसमें कुछ कॉन्सेप्ट्स ऐसे हैं जो आपको खुद से भी क्लियर करने हैं, ठीक है। उसमें कुछ कॉन्सेप्ट <clears throat> जो मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, इंटरसेप्ट को हम कांस्टेंट भी बोलते हैं।
जब एक लाइन बन जाती है ना तो ये वैल्यू कभी चेंज नहीं होती, तो अक्सर औकात ये कांस्टेंट ही रहती है हर लाइन की, ठीक है। और function of slope of x जो है वो भी तकरीबन हमारा सेम रहता है अगर हमारे पास पॉइंट जो है वो सेम रहे। तो हमारे पास एक इक्वेशन जो एंड पे बनती है हमारे पास क्या बनती है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे लिखूं y is equal to beta naught से फॉर एग्जाम्पल हमारे पास दो है, बीटा वन हमारे पास चार है, तो ये इक्वेशन बनेगी। यहाँ पे अगर मैं लिखूं y is equal to two plus four और x की वैल्यू हमने डालते जाना है इसमें। अब यहाँ पे हम बनाते हैं y, अगर x हमारे पास दस हो तो हमारे पास y की वैल्यू क्या होगी, चार दस पर चालीस जमा दो बयालीस। तो इस तरीके से x की बेस पे y की प्रेडिक्शन होना स्टार्ट हो जाती है, सही है। तो इस वजह से हमारे पास ये स्लोप और इंटरसेप्ट होना जरूरी है। ओके, सही हो गया। अब एक कॉन्सेप्ट जो आपने खुद से देखना है वो है ग्रेडियंट डिसेंट क्या होता है <clears throat> और किस तरीके से ये बेस्ट फिटेड लाइन में हमें हेल्प करता है, और और कौन से मेथड्स हैं जिसके थ्रू बेस्ट फिटेड लाइन आप जनरेट कर सकते हैं या बना सकते हैं, ठीक है। वो आपने देखना है वो क्या होता है। मेन आइडियाज जो है ना बिहाइंड लीनियर लीनियर मॉडल या सिंपल लीनियर regression, वो कुछ ऐसे हैं कि हमने लीस्ट रेजिडुअल्स देखने होते हैं और हमें ये वाली लाइन एक आर स्क्वायर की वैल्यू भी देती है। आर स्क्वायर की वैल्यू क्या आपको पता है बेहतरीन तरीके से, जब हमने कोरिलेशन ड्रॉ किया था we had some values R square की, ठीक है, जो माइनस वन से प्लस वन की तरफ जा रही थी। वो वैल्यू जो है वो भी आपको बताती है कि रिलेशनशिप कितना स्ट्रांग है एक्स और वाई का, ठीक है। बेस्ट फिटेड लाइन की बेस पे ही वो बता रही होती है। Then you have to check the reliability of the consideration of p value. Reliability क्या होती है कि ये आपको मॉडल के बाद एक पी वैल्यू भी फ्राहम करता है जिससे आप पता लगा सकते हैं कि जो बेस्ट फिटेड लाइन है इसकी रिलायबिलिटी क्या है based on the probability of least square method. तो जब हम इन मेथड्स के थ्रू आगे मूव करेंगे तो हमें इसकी और भी समझ आ जाएगी। ग्रेडियंट डिसेंट क्या होता है इसके बारे में आपने देखना है and you have five minutes look for that. Gradient descent क्या होता है या अदर मेथड्स कौन कौन से हैं बेस्ट फिटेड लाइन को फिट ड्रॉ करने के लिए। जी, तो मैं यहाँ पे पांच मिनट के लिए चुप रहूंगा, आपने वो देखना है, फिर हम मिलके इसको देखेंगे। व्हाट इज ग्रेडियंट डिसेंट या दूसरे जो मेथड है लीस्ट जो squared sum of square residuals को कम करने के लिए वो क्या है।
बहुत ही आसान एग्जाम्पल है इसकी, अगर आप गौर करें ना इसकी डेफिनेशन पे, वो बजाते खुद बता रहा है कि कैसे मैं काम करता हूँ। और इस एक मेन एल्गोरिथम पे ना काफ़ी इंजीनियरिंग वाले तो काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं, लेकिन मेरे जैसे बायो वाले बड़े फंस जाते हैं कि क्या कर रहा है यार ये, कौन से छोटे से स्टेप ले रहा है, इटरेशन क्या होती है, और ये बड़ी चीज़ें मैटर करती हैं। लेकिन data science में आने के बाद पता चला है कि कुछ चीज़ें एक्यूरेसी को इम्प्रूव करने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। ठीक है, मेथड बड़े हैं इसके अंदर, लेकिन आपने अभी बताना है कि किस तरीके से हम इसको बनाते हैं। ग्रेड ग्रेडियंट डिसेंट क्या होता है, बाकी कौन कौन से मेथड हैं।
इसमें एक और टर्म आती है ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या होता है, आप वो भी देखिएगा। ऑब्जेक्टिव फंक्शन, चलें ठीक हो गया, मेरे ख्याल से काफ़ी लोग इस पे लगे हुए हैं। मैं अभी आपको बताता हूँ कि ग्रेडियंट डिसेंट होता क्या है और कैसे काम करता है। बड़ा आसान है समझना। फिर इसके बाद आपको मैं बाकी मेथड्स के बारे में बताता हूँ, फिर हम देखेंगे। मैंने स्टार्ट जब आप किया ना बताना आपको कि इस तरीके से पॉइंट्स होते हैं, फिर एक लाइन बनती है, फिर दूसरी लाइन बनती है, तीसरी लाइन बनती है। ये जो तीन लाइनें मैंने डिफरेंट किस्म की यहाँ पे बनाई है ना, एक दूसरे से डिफरेंट, मेरी बात पे जरा गौर कीजिएगा, इसके बाद आप टाइम लगा के समझ लीजिएगा। मैं बड़ा पॉइंट की बात, पते की बात करने वाला हूँ, और उसकी वजह यह है कि लीनियर Regression आपको समझ आ गई, बाकी चीज़ें ईजी होंगी, क्योंकि सारा कुछ इसी पे बेस करके आगे चल रहा होता है। ठीक है, बेसिक मॉडल से ही आगे चलती है ना चीज़ें एडवांस लेवल पे। ये चेक करें, ये लाइन इस तरीके से है, दूसरी इस तरीके से है, तीसरी मैंने इस तरीके से बनाई, चौथी मैंने बिल्कुल ऐसे बना दी, पांचवी भी ऐसे बनी। फिर मैं इसको करता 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 आपको मैंने कहा कि इन लाइनों में से कौन सी बेस्ट है। अब ग्रेडियंट डिसेंट क्या करता है, ये एक एल्गोरिथम है जिसकी बेस पे क्या होता है, ये बेसिकली इसका मेन मकसद, मकसद होता है ऑब्जेक्टिव फंक्शन जो लीनियर Regression का है वो क्या है, सम ऑफ स्क्वेयर्ड रेजिडुअल, उनको कम करना, मतलब मिनिमम पे जाना, यानी कि लोकल मिनिमा। इसका मतलब लोकल मिनिमा का क्या है कि हर पॉइंट का सम ऑफ स्क्वेयर्ड रेजिडुअल को मिनिमम रखना, यानी कि यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है ना हर किसी का, लोकल का मतलब कि हर किसी का अपना अपना मिनिमम। ग्लोबल मिनी का मिनिमा का मतलब होता है कि टोटल मिनिमम। लोकल मिनी का मिनिमा का मतलब है कि अपना अपना मिनिमम। आपने ग्रेडियंट डिसेंट के अंदर क्या चीज देखनी होती है, आपने देखना होता है कि sum of squared residual at global minima, sorry local minima, वो मिनिमम रखता है। ये स्टार्ट कहाँ से होता है, ये बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन से स्टार्ट होता है और स्टीपेस्ट स्लोप की तरफ जाता है। यानी कि स्ट्रेट लाइन अगर ये है।
अगर मैं यहाँ पे स्ट्रेट लाइन कुछ इस तरीके से ड्रॉ करूं ये, तो जब ये इससे मूव करता जाएगी ये वाली लाइन, तो ये स्टीप होती जाएगी। ये हर पॉइंट पे छोटे छोटे स्टेप लेके ना ग्रेडियंट डिसेंट इसको मेजर करता जाएगा कि कहाँ पे लोकल मिनिमा सबसे कम है, ठीक है। और ये स्टीपेस्ट की तरफ जाएगा, यानी कि हो सकता है 89 डिग्री की तरफ चला जाए, सही है। फिर उसमें से जो बेस्ट होगा उसको वो सिलेक्ट कर लेगा। समझ आई बात की? तो वो जो पीछे बैक एंड पे प्रोसेसिंग चल रही होती है ना ग्रेडियंट डिसेंट की बेस पे to find the best fitted line, वो उसके पीछे या तो लीस्ट स्क्वायर मेथड हो सकता है या ये ग्रेडियंट डिसेंट का मेथड हो सकता है। इसके अलावा और भी मेथड्स हैं। ग्रेडियंट डिसेंट की आपको समझ आ गई कि बिल्कुल स्ट्रेट से स्लोप बनाती जानी बनाती जानी बनाती जानी, जहां पे सारे रिश्तेदार खुश हो गए वहां पे चले गए, ठीक है। अब अगर आप अंग्रेजों की डेफिनेशन देखेंगे परेशान हो जाएंगे, सही है। Gradient descent is an iterative optimization algorithm used to minimize the sum squared residual in linear regression or other machine learning models. मैंने भी वही चीज बताई है आसानी से, ठीक है। It works by finding the direction of steepest descent and taking small steps towards the minimum of the object. ठीक है, डायरेक्शन ऑफ स्टीपेस्ट यानी कि खुद ये स्टार्ट होगा किसी मिनिमम से, like this. Direction of steepest ये है, तो इस साइड पे ये आएगा, coming from plane to steepest, और क्या करता जाएगा, लोकल मिनिमा को मैच करता जाएगा किसका मिनिमम एरर है। और इसका मकसद एक ही है, सम ऑफ स्क्वेयर्ड रेजिड्यूल को मिनिमम पे लेके आना। ये करता नहीं है मिनिमाइज, फाइंड करता है जहां पे मिनिमम हो वहां पे लाइन ड्रा कर देता है। ठीक हो गया। ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या है वो मैंने आपको बता दिया। अब ये कैसे करता है फाइंड, सेम वही चीज जो मैंने आपको पहले बताई है, beta naught and B one को फाइंड आउट करने के बाद, यानी कि स्लोप और इंटरसेप्ट को फाइंड आउट करने के बाद इसे पता चलता है कितनी एरर है और बाकी क्या चांसेस है, राइट। अब जो दूसरे मेथड्स हैं उनमें कौन कौन सा मेथड है। पहला मेथड है जी, मैंने जो आपको पहले भी बताया, फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे ग्रेडियंट डिसेंट पहला लिख लेते हैं, just for example gradient descent. दूसरा मैं यहाँ पे लिखता हूँ, हमारे पास नॉर्मल इक्वेशन मॉडल होता है कि आप सिंपल एक इक्वेशन बना दें based on the best fitted line, और ये ऑप्टिमल वैल्यूज को कोएफिशिएंट्स की बेस पे कैलकुलेट कर लेती है नॉर्मल इक्वेशन की बेस पे। तीसरा वो एक और मेथड है जिसे हम मैक्सिमम लाइकलीहुड एस्टिमेशन बोलते हैं, एमएलई। ये भी बहुत ज्यादा यूज होता है, maximum likelihood, maximum likelihood estimation. ठीक हो गया। ये क्या करता है, मैक्सिमम लाइकलीहुड एस्टिमेशन ये करता है, ये प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच की बेस पे चलता है। ये क्या करता है, तो ये बेसिकली बहुत ज्यादा स्लोप और इंटरसेप्ट को रख के और बहुत कम स्लोप और इंटरसेप्ट को रख के, और वो फिर चेक करता जाता है कि अच्छा इसको अगर कम करें तो क्या होगा, इसको कम करें तो क्या होगा, उसकी बेस पे प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करता है। ठीक है, कि स्लोप और इंटरसेप्ट की प्रोबेबिलिटी क्या है किसी चीज को बेस्ट फिटेड लाइन बनाने की। ठीक है, तो हम आहिस्ता आहिस्ता आगे जाएंगे तो ये चीजें मैं आपको समझाऊंगा अभी, मैक्सिमम लाइकलीहुड क्या होती है। और नेक्स्ट है हमारे पास एसजीडी, जिसको हम स्टोकेस्टिक, स्टोकेस्टिक, मेरी प्रोनाउंसिएशन खराब हो जाती है अक्सर औकात, ग्रेडियंट डिसेंट, एसजीडी से बोलते हैं। ये भी एक मेथड है इनकी एरर्स को रिमूव करने का, या मिनिमम, मिनिमम, मिनिमम जो एरर्स हैं, sorry not remove, sum of square residual जहां पे मिनिमम हो उन्हें फाइंड आउट करने का। फिर लासो एंड रिज regression भी इसकी रेगुलराइजेशन मेथड्स हैं। मैं उसमें डिटेल में नहीं अभी जाने वाला, जब वो पढ़ेंगे मैं फिर आपको बताऊंगा लासो एंड रिज regression क्या करती हैं, वो इसी की ऑप्टिमाइज टाइप्स हैं, ठीक है। रिज regression जब हम वो पढ़ेंगे उसके अंदर मैं ये बताऊंगा। इस तरह बेबहा और मेथड है, आपने और भी देखा होगा, ठीक है। लीस्ट स्क्वायर मेथड भी है, ऑर्डिनरी लीस्ट स्क्वायर मेथड भी है। मतलब जिस साइंसदान का जो हत्थे चढ़ा काम उसने वो लिख दिया। माइनस वन का भी फर्क आया लगा दिया, पॉइंट्स में भी फर्क आया नया एल्गोरिथम बन गया, ठीक है। तो लीस्ट स्क्वायर मेथड जो है वो सिंपली यही है कि जी लीस्ट स्क्वायर मेथड, फिर इसके बाद ऑर्डिनरी लीस्ट स्क्वायर। ये मैथमेटिक्स की चीजें हैं और ये उन लोगों के लिए बहुत जरूरी है जिन्होंने एल्गोरिथम डेवलप करने हैं। हमारे लिए इतना जरूरी है कि लीनियर regression की फिटेड लाइन कैसे बनती है और कौन सी इक्वेशन हमारे पास आती है, ठीक है जी। लेकिन सबसे ज्यादा जो मेथड यूज होता है वो ग्रेडियंट डिसेंट का होता है, सबसे ज्यादा आज के दौर के अंदर। क्यों? क्योंकि ये एफिशिएंट है, सिंपल है, फास्ट है, एक्यूरेट है। लेकिन एक और इसमें चीज आपको बता दूं कि इसके अंदर डिपेंडेंसी का रोल बहुत जरूरी है, जिसको हम फर्दर आगे भी देखेंगे अपने पास, ठीक है। हाँ जी, अब आगे चलते हैं कि इसको Python के अंदर कैसे करना है। और जाहिर बात है ये सिंपल लीनियर regression मैंने आपको इस वजह से ही थोड़ी सी मैथमेटिक्स इक्वेशन बताई, अभी बिल्कुल एडवांस लेवल पे नहीं मैथमेटिक्स को हम लेके गए, मैंने सिर्फ आपको रेजिडुअल्स का मेजर करने का बताया, एक्चुअल वर्सेस प्रेडिक्टेड का बताया, और किस तरीके से हमारे पास ये वाली इक्वेशन आती है वो वाली चीज हमने आपको बताई है, ठीक है। ये जो ए एक्स प्लस बी आती है हमारे पास। अब आगे चलते हैं जी, हम इसको Python के अंदर करते हैं। नींद तो नहीं आ गई आप लोगों को? मुझे, मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि जब थोड़ा सा एडवांस लेवल पे हम जाते हैं तो बच्चों को नींदें आनी स्टार्ट हो जाती हैं। पता नहीं मेरी गलती है सम-, समझने की, हो सकता है अल्लाह करे मैं गलत हूँ इस चीज़ में, नहीं आनी चाहिए, नी-, नींद ही नहीं आनी चाहिए इस चीज़ के ऊपर, क्योंकि ये वाहिद काम है यार जहाँ पे हम बैठ के कोई पढ़े लिखे बंदों वाली बातें करते हैं, बाकी तो अल्लाह खैर ही करे। अब आपको ये कोड्स जो है ना ये साथ साथ मिलते जाएंगे जो हमारी रेपोजिटरी उसके ऊपर, और उसके अलावा बाकी जो रिकॉर्डिंग है वो आपको सेपरेटली मिलती जाएंगी। तो मैं यहाँ पे लिखना स्टार्ट कर देता हूँ जी, स्क्रीन में अपनी शेयर करता हूँ दोबारा से।
अब बड़ी आसानी के साथ ना हमने इस एल्गोरिथम को बनाना है और आप देखेंगे जितना हमने पढ़ा है ना उससे कहीं आसान है इस चीज़ को बनाना। आपने परेशान हो जाना कि बस ये थी सिंपल लीनियर Regression. और ये जो मैं आपको आज तरीका बताने लगा हूँ ये साइकिट लर्न के अंदर सारा तरीका ये है, ठीक है। यहाँ पे zero one simple linear dot I P Y N B, ये मैंने एक फाइल बना ली है, ठीक है। और अब जो अगला काम है मैं आपको बता देता हूँ अभी से। मैंने यहाँ पे एक एनवायरनमेंट बनाया हुआ है जिसके अंदर मैंने काम करना है, जिसका नाम है Python अंडरस्कोर एम एल। ये एनवायरनमेंट कैसे बनता है मैंने आपको उस दिन भी बताया था कोंडा एनवायरनमेंट्स के थ्रू, कि आप टर्मिनल में जाएं, आपके अपने टर्मिनल पे, यहाँ पे मेरे पास बेस आ रहा है, तो आपने एक नया एनवायरनमेंट बनाना है। अगर आपने लिस्ट देखनी है तो कोंडा एनवायरनमेंट लिस्ट के नाम से आप देखें तो यहाँ पे आपके पास इस तरीके से लिस्ट आ जाएगी। आप अपना एक सेपरेट एनवायरनमेंट बनाएं Machine Learning का और उसके अंदर चीज़ों को इंस्टॉल करें। तो मैंने अपना Python अंडरस्कोर एम एल का एनवायरनमेंट बनाया, मैं यहाँ पे उसे एक्टिवेट करता हूँ, conda activate Python underscore M L. ये मैंने एक्टिवेट किया तो मेरे पास ये वाला एनवायरनमेंट एक्टिवेट हो गया। और मैं बेसिकली यहीं से टर्मिनल पे काम कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास मैक है, इस पे मैं काम कर रहा हूँ, विंडोज वाले कमांड प्रॉम्प्ट में जाकर ये काम कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे लिखता हूँ कोंडा लिस्ट। कोंडा लिस्ट लिखने के बाद मेरे पास ये सारी चीजें आ जाती हैं, ठीक है। ये जितने भी मैंने पैकेजेस या जितने भी सॉफ्टवेयर इसके अंदर इंस्टॉल किए हुए हैं, तो आपने इस तरीके से सेपरेट एनवायरनमेंट इसका बना लेना है। सही हो गया। और कोंडा एनवायरनमेंट पे बाकायदा से पूरी की पूरी मेरी सीरीज पड़ी हुई है, मैं उसकी मेन वीडियो आपके साथ शेयर कर दूंगा तो आपके लिए आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो वो कोई इतना मसला नहीं है। लेट मी सी, मैं अभी अगर कर दूं क्योंकि लगे हाथों काम हो जाए तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। मैं आपके साथ अभी यहीं पे शेयर कर देता हूँ कोंडा एनवायरनमेंट्स की जो वीडियो है मेरी, ये आप ज़रूर देखें एक दफ़ा ताकि आपको समझ आए कि किस तरीके से कोंडा एनवायरनमेंट्स काम करते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम भी मैंने बताया था, लेकिन अगर आपके ऊपर से गुजरी हैं चीज़ें so you can actually follow this thing. सही है। तो बेसिकली आप बेस एनवायरनमेंट में भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, लेकिन इसको एनवायरनमेंट के अंदर ले जाएंगे तो आपके लिए ज़्यादा फायदा है। तो मैंने ये फाइल बनाई, इस तरीके से आपको कोड रोजाना की रोजाना Machine Learning के सेपरेट बनाते जाएं। जीरो वन मैंने लिख के सिंपल लीनियर Regression यहाँ पे स्टार्ट की, and now we are going to see कि हम किस तरीके से इसको परफॉर्म करते हैं। मैंने यहाँ पे जी आपको भेज दिया टेलीग्राम के अंदर भी, क्योंकि यहाँ पे लोग कह रहे थे कि टेलीग्राम के अंदर भी भेज दें।
डोंट वरी, वो जो वीडियो का मसला आ रहा है उसको मैं सेट कर दूंगा बाद में, डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है। ओके जी, <clears throat> मैंने उसको अनलिस्टेड कर दिया, आप जाके देख सकते हैं उसको। डन हो गया। अब चलते हैं जी आगे। आप लोग तैयार हैं तो मैं आगे मूव करूंगा, अदरवाइज नहीं। ये जो लोग जमाइयां लेते हैं ना, ये मेरी मोटिवेशन डाउन करते हैं। ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲੋਂ कैमरा बंद कर लिया करो, वो हिसाब के चैनल ਤੇ आया करो बंदा, टीवी ਤੇ आया करो बंदा, चैनल बदल लेंदा है। सो यहाँ पे अब मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये Python की लाइब्रेरीज काम करती हैं। चलें, कुछ लोगों को नेचर कॉल आ गई है जी, पाँच मिनट की यहाँ पे ब्रेक लेते हैं। मैं नहीं चाहता वो मेरी वजह से अपनी सीट गंदी करें। ओ, ये क्या मैंने कह दिया, खैर I am just kidding. तो ये बंदा ना हर दफा ही मुझे कह रहा होता है हमारे भाई नेचर कॉल पाँच मिनट दे दें, दे दिए दस मिनट दे दिए, नेचर की बड़ी कॉल करके आए वापस, तो हम बाद में बात करते हैं। यार आप ना गुस्सा ना हो मेरे से कोई भी, अगर कोई मैं ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करता हूँ, आप देखें आपके चेहरे पे फौरन स्माइल आ जाती है ना। लड़कियां बीच में कह रही होंगी हो कैसी बातें कर रहे हैं, तो कोई मसला नहीं है। अभी आपने बायो नहीं मेरे से पढ़ी, वरना आपको लग पता जाता है कि मैं बायो कैसे पढ़ाता हूँ। कोई वो जारी बात है, पर्दा तो होता है एक चीज़ का, लेकिन वो, वो इंशाल्लाह अच्छे तरीके से होती है। So we are coming back in five to seven minutes, ठीक हो गया, बल्कि पूरे पाँच मिनट बाद बारह बजे वापस आ रहे हैं।
जी, सब लोग वापस आ गए होंगे। अब हम स्टार्ट करते हैं जी सिंपल लीनियर regression Python के ऊपर। अगर आपको आवाज़ आ रही है दैट्स गुड, अगर नहीं आ रही तो आ जानी चाहिए, अभी भी नहीं आ रही तो कब आनी है। सो लेट्स बिगिन। मैंने जैसे बोला था कि हम बड़ी तहम्मुल मिजाजी के साथ करेंगे और इसी वजह से मैं बड़े प्यार से आपको लेके चल रहा हूँ। ये नहीं कि मैं भगा रहा हूँ कि ये सिंपल लीनियर regression होगी जी, अगले पे चलते हैं, अगले पे चलते हैं, अगले पे चलते हैं। वो काम नहीं हमने करना, हमने इसको अच्छे तरीके से समझना है और फिर आगे मूव करना है। जिनको आवाज़ नहीं आ रही वो अपना स्पीकर चेक करें, वो आवाज़ बंद करके गए होंगे या गलती से होगी होगी। तो मेरा काम क्या होता है, मैं सबसे पहले हमेशा एक फ़ाइल बनाता हूँ, I P Y N B file, यानी कि पॉइंट वन या ये zero one sorry underscore simple linear regression. मैं जीरो से क्यों स्टार्ट कर रहा हूँ, मैं वन से भी कर सकता हूँ, नामिंग नेमिंग कन्वेंशन का कोई इशू नहीं है, लेकिन ये फाइल्स के नेम है मेरे, वेरिएबल के नेम नहीं है। तो फाइलें मेरे पास ऐसे सोर्ट होके आएंगे, जब मैं पूरी Machine Learning आपको पढ़ा रहा हूँ ना, तो मेरे सारे के सारे कोड्स मेरे पास एक ही दफ़ा में पड़े होंगे। एंड नाउ मैंने ये बनाई, अब मैंने मार्कडाउन का साथ में यूज करना है, ठीक है। पहली चीज यहाँ पे मैं लिखता हूँ simple linear regression model in Python, ठीक है। ये मैंने लिखा, ये मेरे पास एरर भी आ जाती है अक्सरों का। तो जैसे मैंने ये लिखा ना, अब देखिएगा एक कमाल मैं आपको दिखाता हूँ जो अक्सर औकात हमारे आने वाले लेक्चर्स के अंदर बहुत होगा। सिंपल लीनियर regression इज, ऐसे आप लिखेंगे ना तो अक्सर औकात आपको पूरी के पूरी उसकी डेफिनेशन आ जाएगी। ये मैं कुछ नहीं कर रहा, मैं सिर्फ टैब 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 दबा रहा हूँ। ये लें, ये सिर्फ मैं टैब दबा रहा हूँ। अब हो क्या रहा है, ये बेसिकली Machine Learning ही है जो गिटहब कोपायलट और कोडियम मैंने एक्सटेंशन इंस्टॉल की हुई हैं। अगर आपको नजर आ रही हो यहाँ पे कॉर्नर के ऊपर तो आपको नजर आ जाएंगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखें सिंपल लीनियर regression क्या है। मैं अक्सर कहा जब भी किसी कॉन्सेप्ट का मैंने आइडिया लेना होता है ना तो मैं इस तरीके से मूव करता हूँ एंड देन आई रियलाइज कि अच्छा यार ये चीजें ईजी हैं। Simple linear regression is a statistical method that allows us to summarize and study relationship between two continuous variables. इसका मतलब क्या हुआ, टू कॉन्टिन्यूस वेरिएबल्स, ये वाले जो दो वेरिएबल्स हैं कॉन्टिन्यूस वेरिएबल्स का मतलब ये कि न्यूमेरिक वेरिएबल्स, डिस्क्रीट की बात नहीं हो रही।
कॉन्टिन्यूस वेरिएबल्स की बात हो रही है। पॉइंट टू बी नोटेड, मैं मिलॉर्ड नहीं बोलूंगा तो वैसे मैं कह देना पॉइंट टू बी नोटेड। और ये पॉइंट याद रखना इस वजह से जरूरी है। मैं एडवांस Machine Learning पढ़ा था ना रिसेंटली, मैंने पंद्रह दिन पढ़ाया, मैंने वैसे ही पूछ लिया, मैंने कहा हाँ जी ये डेटा इस पे कौन सी एल्गोरिथम चलेगा, और मेरे स्टूडेंट्स कह रहे थे इस पे लीनियर Regression लगेगी, हालांकि वहां पे हॉट इनकोडिंग करके उन्होंने लेबल्स को ट्रांसफॉर्म किया था, जो मैं आपको आगे पढ़ाने वाला हूँ, तुक ही नहीं बनता था उसका, बट दे वर सेइंग। तो मुझे तब फील हुई कि यार अजम्पशंस पढ़ाना बहुत जरूरी है। तो ये एक्सपीरियंस के साथ आपको बता रहा हूँ कि इस पॉइंट को नोट कर लें। Two quantitative variables, one continuous variable and one categorical variable can also be done. कैसे? इसकी एक रीजन है। कॉन्टिन्यूअस क्वांटिटेटिव वेरिएबल्स दो हैं, अगर एक कॉन्टिन्यूअस है दूसरा कैटेगोरिकल है, कैटेगोरिकल है, तो वो किस तरीके से होगा वो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूं बाकायदा, मैं बताने नहीं वाला, मैं दिखाने वाला हूं, चेक कीजिएगा। यहां पे मैं लिखता हूं इंपोर्ट सीबॉर्न, पुराने वाला काम जो हम करने हैं, as S N S, S N S dot load data set, और इसके अंदर मैं टिप्स का डेटा ले आता हूँ। टिप्स के डेटा को डी एफ करके इक्वल टू कर लेता हूँ और यहाँ पे इसको हेड कर लेता हूँ। यहाँ पे एक कैटेगोरिकल वेरिएबल है हमारे पास सेक्स का, मेल वर्सेस फीमेल, ठीक है। सेकंड हमारे पास जो वेरिएबल है वो है टोटल बिल का। इसका मतलब ये नहीं है कि हम एक कैटेगोरिकल को और दो नुमे-, और एक न्यूमेरिकल को ड्रॉ कर रहे हैं, हम ड्रॉ दो न्यूमेरिकल को ही कर रहे हैं, लेकिन कैसे कर रहे हैं वो मैं आपको बता देता हूं। यहां पे फीमेल आ सकती हैं और यहां पे मेल्स आ सकते हैं, समझ आई बात की? ड्रॉ न्यूमेरिक वेरिएबल्स नहीं होना है, लेकिन ये जो कैटेगोरिकल और एक न्यूमेरिक की बात अक्सर औकात लोग करते हैं ना, सॉरी ये वाले टोटल बिल और इसकी, आप डिवाइड कर रहे हैं मेल और फीमेल को उसमें, सही है, समझ आ गई बात की? और अक्सर औकात इनका डिपेंडेंसी का लिंक नहीं बनता। So you need to be very careful whenever you are working on continuous variables, ठीक है। लेकिन कॉन्टिन्यूस ही ड्रॉ होंगे अगर कैटेगोरिकल की बात आती है, we are just dividing their ideas. तो मैं इस वजह से ना इस एम्बिगियस चीज को यहाँ से रिमूव करता हूँ और मैं वही चीज रखता हूँ जो आपके लिए फायदेमंद हो। The continuous variable is often called a dependent variable and the categorical variable is often called the independent variable. अब मुझे ये Machine Learning गलत लग रही है, पता नहीं क्यों। आप लोग क्या कहते हैं इसके बारे में? एक्सपर्ट्स अपनी राय से हमें नवाजें। इज इट पॉसिबल कि कैटेगोरिकल वेरिएबल को हम ड्रॉ कर दें या पॉसिबल ही नहीं है?
क्योंकि ये Machine Learning है, इस वजह से मैं इस पर बिलीव नहीं करता। क्यों? क्योंकि इसने यहाँ पे बोला टू कॉन्टिन्यूस वेरिएबल्स, अब यहाँ पे कैटेगोरिकल की बात हो रही है, स्टेटमेंट रॉन्ग है। इसका एक अंदाजा लगा लें कि कभी भी बिलीव नहीं करना गिटहब को पायलट पे और कोडियम वगैरह की एक्सटेंशन पे। जो लोग कहते हैं ना कि डेटा साइंटिस्ट की जॉब खा जानी है इन्हें, खेत सवाह खानी, उसको पता ही नहीं है कैटेगोरिकल वेरिएबल क्या है और कॉन्टिन्यूस क्या है। समझ रहे हैं बात को? अजम्पशन पे नहीं पूरी उतरी, बाकी कोड करी जाए भाई Machine Learning. समझ रहे हैं बात को? एरर्स आर ऑलवेज देयर। नहीं, लेबल इनकोडिंग के साथ भी उसामा भाई, ये जो आप बात कर रहे हैं ना लेबल इनकोडिंग वाली, ये उस दिन मैंने गलत साबित किया उन्हें, कैसे वो भी आपको मैं बताऊंगा जब आप लेबल इनकोडिंग पढ़ेंगे। आप जितनी मर्जी लेबल इनकोडिंग कर दें, ट्रेंड बन ही नहीं पाता। मैं आपको अभी बताऊं, दिखा देता हूं कैसे होता है ये। S N S dot scatter plot, हम यहाँ पे स्कैटर प्लॉट बनाते हैं। यहाँ पे मैं कर देता हूँ एक्स टोटल बिल और वाई टिप का। ये इस तरह के पॉइंट्स आएंगे तो इसमें एक लाइन बन पाएगी, ट्रेंड लाइन। अगर मैं यहाँ पे एक्स की बेस पे मैं कर देता हूं डे टाइम को, डे को, आप बेशक इसकी लेबल इनकोडिंग कर दें, आपका डेटा इस तरीके से ड्रॉ होना है। इस तरीके के डेटा में आप कैसे लाइन फिट करेंगे? कोई बंदा मुझे बताएगा इसमें लाइन कैसे फिट होनी है? ऐसे होनी है फिट लाइन, ईसीजी की तरह, ये जा रही है ऊपर नीचे, तो ये बेस्ट फिटेड लाइन नहीं है। This is not simple linear regression, ठीक है। नहीं, हम प्लॉटिंग की बात नहीं यहाँ पे कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि हम best fitted line simple linear regression की बना सकते हैं कि नहीं। उनकी कहना यह था कि इसको अगर हम जीरो वन टू थ्री कह दें तो क्या ये लाइन बना सकते हैं कि नहीं। बाकी ये बाद में बात करेंगे हम। फॉर नाउ आपको बताने के लिए कि सिर्फ दो कंटिन्यूस वेरिएबल्स होंगे, एक का नाम डिपेंडेंट है और दूसरे का नाम इंडिपेंडेंट है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ one dependent and the other independent variable, ठीक है। दोनों न्यूमेरिक होंगे, एक डिपेंडेंट होगा, इंडिपेंडेंट होगा। अब आपने क्या करना, तो इसका गोल ये है कि आपने मैथमेटिकल इक्वेशन ड्रॉ करनी है जो हमने पहले पढ़ा है, that predicts the dependent variable as a function of the independent variable, जिसका मेन काम ये है, दैट्स इट। इक्वेशन इस फॉर्म में होगी। मैं इसको देखें बड़ी जल्दी जल्दी मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि हमने ये चीजें पढ़ ली हैं। और यहाँ पे ये खराब कर रहा है, ये आपको मैंने इसकी अजम्पशंस बता दी, ये आपको पहले भी पता है, ठीक है, जो भी मैं पढ़ा के आता हूँ। अब लाइब्रेरीज कौन कौन सी इसके लिए चाहिए उस पर बात करते हैं। मैं हमेशा चार लाइब्रेरीज जरूर इंपोर्ट करता हूँ, आपको मैंने पहले भी बताया हुआ है। पहली library import pandas as PD, जरूरत है मुझे नहीं है, मैंने इंपोर्ट करनी है, मेरी आदत है, क्योंकि मुझे पता है अगर मैं इंपोर्ट नहीं करूंगा तो बीच में जाके मुझे इसकी जरूरत पड़ जानी है, तो एक लाइन लिखने से मेरा कुछ नहीं जाता। Second one is import numpy as N P.
Third one is import seaborn as cn, uh, import matplotlib, import matplotlib dot pyplot as plt and then import seaborn as sns. ये चार मैंने करनी करनी होती है। इसके अलावा अगली लाइब्रेरी जो मैं करता हूँ बेसिकली साइकिट लर्न की है, वो हर मॉडल के डिफर करती है, सही है। तो पहले मैं लाइब्रेरी इसको लिखता हूँ जनरल लाइब्रेरीज मेरे लिए जो जरूरी है, ठीक है। ये इसको मैंने इंपोर्ट कर लिया। यहां से कर्नल मैंने वो सिलेक्ट किया हुआ है जहां पे मेरी लाइब्रेरीज इंस्टॉल्ड हैं, सही है। बहुत ज्यादा लोग पूछते हैं कि आपके पास जो लाइब्रेरीज कौन कौन सी इंस्टॉल है Python एमएल के अंदर, इस, इस एक प्लेटफॉर्म के अंदर, तो मैं अभी आपको वो दिखाने वाला हूँ। अभी भी मेरे से क्वेश्चन हुआ कि आपके इस एनवायरनमेंट में कौन सी लाइब्रेरीज इंस्टॉल हैं, मैं आपको वो दिखा देता हूँ। एक्टिवेट Python अंडरस्कोर एम एल, तो मैं यहाँ पे कोंडा लिस्ट लिखता हूँ, ये मेरे पास लाइब्रेरीज इंस्टॉल है। मैं आपको इस वजह से ये इसका एक फाइल बना के नहीं भेज रहा जिससे आप इंस्टॉल कर लें। उसकी रीजन ये है कि मैंने मैकबुक पे की है ये इंस्टॉल और मेरे पास डिपेंडेंसीज डिफरेंट है, T Q D M, Mac, Macintosh, इस तरह की कुछ मैंने लाइब्रेरीज की हैं। जो आपकी ज़रूरत की है वो मैं आपको बताता हूँ। पहली है पांडास। अगर मैं यहाँ से ऊपर से जाता जाऊँ नीचे को, मैं आपको बताता जाता हूँ। आप सबसे पहले कर लें जी I P Y kernel, तो आपको करनी पड़नी है अगर आपने जुपिटर कर्नल पे चलाना है तो। Pip install I P Y kernel जरूर करें, पहली ये। फिर जॉब लिब जो है वो साइकिट लर्न के अंदर है, वैसे ना हो तो ये भी कर लें, ठीक है। एंड देन आपके पास जो अगली होनी चाहिए that should be matplotlib, this one matplotlib. फिर अगली आपके पास एन बी कन्वर्ट जरूर होना चाहिए नोटबुक कन्वर्ट करने के लिए, और अक्सर औकात प्लॉटली के प्लॉट्स शो करने के लिए ये जरूरी होती है, ठीक है। कीपिंग इन माइंड प्लॉटली, तो वो प्लॉटली होनी चाहिए, पांडास होनी चाहिए, सही है। ओपन पाई एक्सेल होनी चाहिए एक्सेल की फाइल को इंपोर्ट करने के लिए, नम पाई होनी चाहिए आपके पास, एनबी फॉर्मेट भी होनी चाहिए। फिर प्लॉटली मैंने आपको बता दिया।
Scikit learn one of the most important libraries for for these lectures. Scikit learn होनी चाहिए आपके पास, सी बॉर्न होनी चाहिए, साई पाई होनी चाहिए, एंड then स्किम पाई मैंने इसी के अंदर की हुई है, मुझे चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती कर्नल पे। बाकी बाकी सभी डिपेंडेंसीज हैं इन सभी की, ठीक है। तो मैं आपको सजेस्ट वाई डेटा प्रोफाइलिंग, मैं आपको सजेस्ट करूंगा जहां पे जिसकी जरूरत पड़े वो वाली तब इंस्टॉल करें। उसामा भाई ने भी यही भी आंसर दिया और मैं यही बात करूंगा कि हमेशा आप अपनी लाइब्रेरी खुद से ढूंढें कि मुझे कौन सी चाहिए, बजाय इसके किसी पे डिपेंडेंट रहे, वरना आपको सारी जिंदगी पता नहीं चलना कौन सी लाइब्रेरी कब जरूरी पड़ेगी, ठीक है। मैंने आपको इतना बता दिया। अब सिंपल लीनियर Regression के लिए कौन सी चीज जरूरी है, कौन कौन सी लाइब्रेरी जरूरी है, उसके ऊपर बात करते हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हमने अपनी लाइब्रेरीज को इंस्टॉल करके यूज करना होता है। मैंने आपको तीन बता दी। अब जब भी आपने Machine Learning की लाइब्रेरी करनी है तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ Machine Learning की लाइब्रेरीज। उसके लिए मैं क्या करता हूँ, जो मेरा मॉडल है उसके रिलेटेड लाइब्रेरी को इंपोर्ट करना है। तो साइकिट लर्न मेरे पास इंस्टॉल है, मैं लिखूंगा from S K learn dot linear model import linear regression. कुछ मॉडल लीनियर होते हैं, कुछ एंसेंबल के होते हैं, कुछ नेबर्स के होते हैं, कुछ डिफरेंट किस्म के होते हैं। तो हर मॉडल की कैटेगरी बनी हुई है साइकिट लर्न के अंदर। And you need to be very very careful whenever you are using those libraries, ठीक है। तो ये नहीं होगा कि हमेशा मैं लीनियर ही लिखूंगा तो मेरे पास डिसीजन ट्री भी आ जाएगा। So we should have different जो command line for each of the libraries, ठीक है। यहां तक आप इन चीजों को देखें, यहां तक कोई प्रॉब्लम तो नहीं है आपको भी? होपफुली नहीं होगी, इजी है, ठीक हो गया। अब आगे चलते हैं। मैं यहाँ पे लाइब्रेरी को इंपोर्ट कर लेता हूँ। Machine Learning की लाइब्रेरी मैंने कर ली इंपोर्ट, हो गई। अब चार स्टेप्स के अंदर मैंने आपको Machine Learning सिखाने लगा हूं और यही चार स्टेप इंपॉर्टेंट है हर किस्म के एल्गोरिथम के लिए इन साइकिट लर्न। चार स्टेप्स, चार स्टेप्स, ठीक है। वो कहता था ना एक मच्छर, मैं कहता हूँ चार स्टेप्स। मैं उस एटीट्यूड से नहीं बोलूंगा कि डैश एक मच्छर, बट चार स्टेप्स। पहला स्टेप क्या है? स्टेप वन, Machine Learning हमेशा किस चीज पे होती है जी? डेटा पे। लोड द डेटा पहला स्टेप है। तो मैं किस जगह चीज से लोड करने वाला हूँ डेटा? मैं आपको टिप्स का डेटा दिखाने वाला हूँ, सही है। तो हम रियल लाइफ डेटा पे बात करते हैं ना, जो है हमारे पास। मैं यहाँ पे इसको लिखूंगा D F is equal to S N S dot load data set. अब मेरी स्पीडें बढ़नी है क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि पहले मेरे साथ साथ रहे, Machine Learning में मैंने पुरानी चीजें नहीं बतानी। पहला स्टेप हो गया, डेटा मैंने ले लिया, ठीक है, लोड कर लिया। समझ आ गई बात की?
दूसरा स्टेप, हमने डेटा को ट्रांसफॉर्म भी करना होता है। इसको आप इसी स्टेप में भी लिख सकते हैं, आगे भी लिख सकते हैं, क्योंकि डेटा का मतलब है एक्स और वाई को डिफाइन करें। एक्स इज इक्वल टू आपने जिसकी बेस पे एक्स को बनाना है, ठीक है। तो मैं यहां पे इस तरीके से मैं एक्स लिख लेता हूं और वाई इज इक्वल टू मेरा टिप का डेटा हो गया, यानी कि टोटल बिल की बेस पे डिपेंड कर रहा है ना टिप्स कितनी है। समझ आ रही बात की? तो मैंने एक एक न्यूमेरिक वेरिएबल दोनों का ले लिया, दोनों कॉन्टिन्यूस है अगर आप देखें तो, सही है। और यहाँ पे एक गलती आनी है जो मैं पहले बता देता हूँ, वो गलती अगर मेरे साथ आप दोहरा लेंगे ना, एक दफा गलती करके दोहरा लेंगे, कभी जिंदगी में दोबारा नहीं होगी वो गलती। और अब वो देखते हैं वो कौन सी गलती है। वो खुदा दे बंदे फिर तुसी पढ़ा लो। <laughs> ये जो पुराने लोग बैठे हैं ना यहाँ पे, वो बंदे पहले से गलतियां बता रहे हैं, लेकिन अभी भी समझ नहीं आ रही। चले देखते हैं, देखते हैं क्या बनता है। अच्छी बात है, आपको पता है, no worries, I am just kidding, पता है तो अच्छी बात है। स्टेप टू की तरफ चलते हैं। खुशी होती है देख के कि यार आप लोग इंटरेस्टेड हो, और कोई बात नहीं। मॉडल को बनाओ, कैसे बनाते हैं? अब मैंने यहां पे लिखना model is equal to linear regression. ये वो वाला लीनियर Regression है जो यहाँ पे हमने फंक्शन इंपोर्ट किया। यहाँ पे आ गया वो। पहले हमने किया डेटा लिया, दूसरा है मॉडल हमने क्रिएट किया। देन हमारे पास स्टेप थ्री क्या है, फिट द मॉडल, यानी कि फिट का मतलब है ट्रेन द मॉडल। अब ट्रेन कैसे करते हैं? मॉडल को ट्रेन करते हैं गिवन डेटा पे। तो यहां पे जो हम चीज यूज करेंगे, हम लिखेंगे मॉडल डॉट फिट, इसके अंदर एक्स एंड वाई लिख देंगे, <clears throat> एक्स एंड वाई इस तरीके से, सही है। हम क्या कर रहे हैं, हम बता रहे हैं कि एक्स आपके पास ये है, वाई ये है। अब ये मॉडल डॉट फिट का मतलब पता क्या है? ये जितनी हमने तगोदो की है ना पहले, लाइनों को ऊपर नीचे करने की, बेस्ट फिटेड लाइन, रेजिडुअल्स, फलां फलां टमकां, ये कर लो वो कर लो, ग्रेडियंट डिसेंट ये है। कोडिंग ने इतनी जिंदगी आसान कर दी है, इतनी सी लाइन में उसने खुद ही कर लेना सारा कुछ। आप सुकून से ऐसे बैठे पीछे हो गए, चल भाई काम कर बेटे। तो ये वो हिसाब है, समझ रहे हैं बात? वो एक वो एक डायलॉग है यहाँ पे मैं जरूर बोलना चाहूंगा कि बेटे मौज कर दी, बेटे मौज कर दी। तो ये यहाँ पे वो वाला डायलॉग मैंने इस वजह से बोला क्योंकि सच में Machine Learning इजी हो चुकी है। समझ आ रही बात की? अब हमने ट्रेन कर लिया। आपको स्टेप्स याद हैं जो मैंने स्टार्ट में आपको बताए थे कि कौन कौन से स्टेप्स होते हैं?
मैंने आपको जब चार स्टेप्स में बताया था, डेटा लेके आते हैं हम, मॉडल को ट्रेन करते हैं, प्रेडिक्ट करते हैं और फिर डिसीजन। अब यहाँ पे चौथा स्टेप हमारा कौन सा रह गया? Step four, predict the model, predict the data. इसको हम बोलते हैं मेक प्रेडिक्शंस। हम क्या करेंगे, जो मॉडल है ना उसकी बेस पे हम कोई भी एक्स की वैल्यू देंगे और वाई आ जाएगा हमारे पास, सिंपल। समझ आई बात की? ये चार स्टेप्स में सारी की सारी Machine Learning छुपी हुई है साइकिट लर्न की वजह से। जिंदगी इतनी आसान हो चुकी है, जो बंदा कहता है ना मुझे Machine Learning नहीं आती, उसको बोलोगे मेरे पास एक चिल्ला लगा, यकीन माने Machine Learning बोलेगा, Machine Learning खाएगा, Machine Learning करेगा और इंशाल्लाह Machine Learning से अपनी, अपना फ्यूचर भी सेट कर लेगा, अगर if he wants to do that, he for she और शी। अक्सर औकात लोगों को डरा इस वजह से दिया जाता है कि आपको समझ ही नहीं आनी। तो मेरी रिवर्स अप्रोच है, मैं हमेशा स्टार्ट से शुरू करता हूँ, मतलब बताना बेसिक से, काम करवा के बाद मैं कहता हूँ अच्छा इसमें ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। सो ये चार लाइनों में, ये चार लाइनें ही अगर देखा जाए तो चार स्टेप्स के अंदर आप सारा कुछ कर सकते हैं। अब हम वन बाय वन इसको करते हैं, ठीक है जी। मैं इस कोड को रन नहीं कर रहा, मैं इसको वैसे ही रख रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए। सबसे पहला स्टेप ये है, कॉपी किया मैंने, यहाँ पे पेस्ट कर दिया, रन। मेरे पास एक्स एंड वाई डिफाइन हो गए, ठीक है। स्टेप टू मैं उठाता हूँ यहाँ से, कॉपी करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ एंड यहाँ पे इसको रन कर देता हूँ। मॉडल मेरे पास एक्टिवेट हो गया या क्रिएट हो गया। देन तीसरा स्टेप है हमारे पास मॉडल को ट्रेन करना। I will write it down here. ये मेरे पास मॉडल ट्रेन होने लगा था और एरर दे दी। ये है जनाबे वाली वो वाली एरर जो हमेशा आपको आनी है। वो कहता है expected two D array got one D array instead. ये अरे वो वाला अरे है जो अक्सर औकात लोगों को तंग करता है, और जितनी देर से मैं Machine Learning पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे लोग फंस जाते हैं। लेकिन इस दफा ना लोगों ने जो पुराने हैं ना उन्होंने आके यहाँ पे मेरा वो ना सरप्राइज वाला काम खराब कर दिया, बट इट्स फाइन। तो इसको सेट करने के लिए हम एक काम करते हैं, हम यहाँ पे ना डबल ब्रैकेट्स लगाते हैं। इससे क्या होता है, ये डबल डायमेंशन में चला जाता है एक्स का डेटा। डबल डायमेंशन और सिंगल डायमेंशन में क्या फर्क है वो मैं आपको बता देता हूँ। जब आपके पास इस तरीके से कॉलम होते हैं ना, तो उसकी डायमेंशन ऊपर से नीचे एक होती है, जिसको हम वन डायमेंशन डेटा बोलते हैं। ऊपर से नीचे within a column there is a direction from A to Z, ठीक है, उसको बोलते हैं वन डायरेक्शनल डेटा। जैसे ही आप इसका लिंक बनाते हैं किसी और कॉलम के साथ तो ये टू डायमेंशन बन जाता है, लेफ्ट टू राइट भी, ठीक है। तो एक्स एक्सिस के ऊपर, सॉरी एक्स के अंदर फीचर्स के अंदर हमेशा टू डायमेंशनल एरे आना है, ठीक है। समझ आ गई बात की या नहीं? चलें अब चेक करते हैं।
ये चार जो मैंने स्टेप्स बताए ये बेसिक हैं, इसके बाद प्लॉटिंग और बाकी चीजें बेबहा हैं, मतलब ये बेसिक है प्लॉट। अब हमने ये लगा दी, इसको मैंने रन किया। अच्छा फर्क क्या आ रहा था, ये रन करने से पहले आपको मैं एक्स दिखा देता हूं क्या है। एक्स एक सिंगल अरे है, ठीक है, यहां पे चेक करें, समझ आ गई। अब अगर एक्स को मैं हेड करता हूं तो अब देखते हैं, ये चेक करें, हमारे पास इसका डेटा स्टार्ट से आ गया। मैं वाई को यहाँ पे लिखता हूँ, वाई का डेटा आ गया। जैसे हम इसको चेंज करते हैं ना तो इसकी डायरेक्शन चेंज होने का आपको पता चल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल ये एक्स मैंने लिखा, इसको रन करते हैं, आपको लगता है कोई चेंज आएगी इसके अंदर या नहीं आएगी? चेक करें, कोई चेंज आई नजर आपको इसके अंदर और पीछे वाली चीज के अंदर कोई चेंज आई? ये आफ्टर डबल डायमेंशन बनाने के है, ये बिफोर डबल डायमेंशन के है। इसमें सिर्फ वैल्यूज थी, इसके अंदर बाकायदा आपका हेड भी आ रहा है और इसके अंदर डायरेक्शन भी बता रहा है कॉलम्स की, ठीक है। So we need double dimension arrays. और यहाँ पे इंडिसेस भी आ गए हैं और बाकी चीजें भी आ गई हैं। ये अब twenty two forty four multiplied by one है, यहाँ पे सिर्फ टू फोर्टी फोर की लेंथ है। तो वो जो मल्टीप्लाइड बाय वन है ना, डायमेंशन जो मैंने आपको बताई है, that is necessary for X, ठीक है। समझ आ गई बात की। यहाँ पे एक्स कैपिटल क्यों है, कोई बता सकता है जी चैट के अंदर? एक्स कैपिटल साइंटिफिकली नोटेशन की बेस पे फीचर्स को हमेशा कैपिटल एक्स के साथ डिनोट किया जाता है, ठीक है। ये मैंने पिछले लेक्चर्स में भी बताया था आपको। तो हम यहाँ से एक्स कैपिटल के साथ इसको डिनोट करते हैं। बाय द वे ये हमने एरर को रिमूव किया, मैं इसको रन करता हूँ, मॉडल को दोबारा से रन किया। अब ये जिंगा लाला हु की तरह चल पड़ा है लीनियर Regression हमारे पास, मतलब फौरन फौरन। तो ये जो हुआ है ना काम यहाँ पे विद इन जीरो सेकेंड, मतलब मिली सेकेंड्स में आपका मॉडल ट्रेन हो चुका है टिप्स के ऊपर। अब आप क्या करते हैं, मॉडल को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। हमारा एक्स क्या है जी, टोटल बिल, और टिप को हमने प्रिडिक्ट करना है। ऐसे ही है Machine Learning क्या करती है, आपको यही तो बताती है कि आप यहां पे वैल्यू दें कोई भी और उसकी बेस पे प्रेडिक्ट कर लें। मैं कहता हूं कि मेरी वैल्यू है एक बंदे का एक सौ पंद्रह रुपए बिल बना है डॉलर में, एक सौ पंद्रह डॉलर, वो टिप कितनी देगा, प्रेडिक्शन। Machine Learning का ये काम है ना। मैं यहाँ पे वन वन फाइव लिखता हूँ और यकीन माने इस वन वन फाइव के बाद जो यहाँ पे मसला होना है ना, वो आपने रिजॉल्व करवाना। फिर से वही मसला आ गया, एक्सपेक्टेड टू डी अरे। इसका मतलब एक्स की जो हमने फॉर्म बनाई थी फीचर्स के दौरान, ट्रेनिंग के दौरान, वो यहाँ पे भी वही देनी है। तो हम इस दोनों को सिलेक्ट करके डबल ब्रैकेट्स लगाएंगे।
समझ आ गई? लो जनाब, प्रेडिक्शन ये कहती है कि बारह डॉलर वो टिप देगा बंदा। Machine Learning की प्रेडिक्शन ये कहती है। समझ आई बात की? ये चार स्टेप्स आपको याद रहेंगे Machine Learning के। इसके आगे भी बेबहा स्टेप्स हैं, वो खत्म नहीं होते, लेकिन बेसिक चार हैं। यहाँ पे एक और चीज देखें, अगर एक बंदे का बिल ही, अब यहाँ पे बिल एक बंदे का बना ही पांच डॉलर है, तो वो टिप देगा या नहीं देगा? वो भी एक डॉलर देगा। इसका मतलब ये है कि कुछ बंदे नहीं देंगे टिप, लेकिन Machine Learning कह रही है कि एट डॉलर टिप होगी, राइट? समझ रहे हैं बात को? इसका मतलब Machine Learning गलत कह रही है। कुछ साढ़े के स्टूडेंट भी हैं जो पांच डॉलर टोटल बड़ी मुश्किलों से लेके जाते हैं किसी चीज के लिए, वो क्यों टिप दें भाई? मैं यहाँ पे तीन लिखता हूँ। कभी किसी ने देखा तीन डॉलर के ऊपर कोई एक डॉलर टिप दे रहा हो? बहुत ही मुश्किल, ठीक है। इसका मतलब कुछ एरर के चांसेस होते हैं इसके अंदर। समझ आई बात की? पहली एरर के चांसेस क्या होते हैं उसको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। डी एफ डॉट, इसको मैं करता हूं फॉर एग्जांपल इन्फो। अब आपका ईडीए यहाँ पे काम आना है। डेटा की टोटल रोज कितनी है? दो सौ चवालीस। कॉलम्स कितने हैं? सेवन। हमारा कॉलम से कोई लेना देना नहीं क्योंकि हम दो को देख रहे हैं। अब हमें डेटा अगर ज्यादा है हमारे पास, at that time the error will be less. समझ आई बात की? इस वजह से जितना डेटा ज्यादा होगा उतना एक्यूरेट Machine Learning काम करेगी। सही हो गया। अब आगे चलते हैं एक स्टेप और। अब आपको मैं एक और तरीके से बताता हूं कि ये Machine Learning कैसे काम कर रही होती है डेटा के अंदर। मैं यहाँ पे लिखता हूं, इसका एक प्लॉट बनाते हैं। लेट्स प्लॉट द मॉडल। हमने क्या करना है यहाँ पे, बेसिकली हम स्कैटर प्लॉट एक बनाते हैं इन दोनों चीजों का, ठीक है। फिर उसके अंदर एक लाइन शो करते हैं। स्कैटर प्लॉट बनाने का तो पता है ना कैसे बनना है या नहीं पता? मैं यहाँ पे सिंपली लिखता हूँ S N S dot scatter plot, जैसे मैंने पहले बनाया था टिप का और दूसरी चीज का, और एक्स के लेबल और वाई के लेबल भी मैं यहाँ पे दे देता हूँ। <coughs> P L T dot X labels total bill.
P L T dot Y labels total tip इसको कर देते हैं और यहाँ पे P L T dot show ये भी कर देते हैं। अक्सर औकात आपको इस तरीके से ग्राफ मिलेगा, ठीक है। अब आप खुद देखें डेटा के अंदर एरर क्यों आ रही थी। कोई बंदा इसको देख के बता सकता है कि क्यों एरर आ रही थी? अगर इसकी लाइन कुछ इस तरीके से फिट हो रही है तो एरर तो आनी आनी है ना। ये डिस्टेंस चेक करें, किसी का बहुत ज्यादा है, किसी का बहुत कम है, और कुछ आउटलायर्स भी हैं यहाँ पे डेटा में, और हो सकता है डेटा आपस में स्केल्ड भी ना हो। So there are many things involve. इस वजह से जब भी आप Machine Learning की तरफ जाएं, सबसे पहले ईडीए एनालिसिस और डेटा रैंगलिंग करें डेटा की। मैं डेटा रैंगलिंग नहीं बताने वाला, मैं सिर्फ आपको ये बताऊंगा कि you have to scale the data, you have to normalize the data, you have to clean the data for missing values और outliers, and then you need to train your data for machine learning model, uh, train your model on the on the data set. ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं regression लाइन को प्लॉट करूं इसके ऊपर तो वो कैसे करेंगे हम? इसी डेटा के ऊपर regression लाइन को प्लॉट करते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे क्या करूंगा, बेसिकली मैं सेम कोड को कॉपी करता हूं, यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूं, और यहाँ पे इसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूं plt dot plot करने के बाद x, सॉरी x यहाँ पे लिखता हूं, और मैंने क्या किया अब देखिएगा, मैंने x को ड्रॉ किया x एक्सिस पे, और यहाँ पे मॉडल डॉट प्रिडिक्ट x, मतलब ये जो मेरे पास x की जितनी वैल्यू थी उनको प्रिडिक्ट किया मैंने। सही है, समझ आ रही बात की? और फिर मैंने उसका कलर रेड करके यहां पे बना दिया लाइक दिस। तो आपके पास कुछ इस तरीके से काम होता है। ये आपकी बेस्ट फिटेड लाइन है मॉडल की, ये वो वाली लाइन है जो आपका लोकल मिनिमा को यहाँ पे शो कर रही है। इस लाइन से आगे सिर्फ खामोशी है, बेस्ड ऑन द मेथड जो आपने यहाँ पे यूज किए हुए हैं। अब आप सोच रहे होंगे लाइन तो बन गई है, इतना कुछ हमने देख लिया, यहाँ पे एक्स वाई भी देख लिया, हमने लाइन भी बना ली, अगर हमने स्लोप और इंटरसेप्ट इसमें से निकालना हो तो वो कैसे निकालेंगे? बिल्कुल निकाल सकते हैं। यहाँ पे लिखें आप, मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट, बल्कि यहाँ पे मैं सिर्फ लिखूँ स्लोप एंड स्लोप। तीन चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं सिंपल लीनियर Regression की, slope, intercept, R value, P value, standard error, और भी काफी चीजें हैं, लेकिन मैं आर वैल्यू तक ले जाता हूँ, आर स्क्वायर वैल्यू तक, ठीक है, एग्जैजरेट नहीं हम करते। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बेसिकली हम स्टार्ट में लिखेंगे प्रिंट, उससे क्या होगा, आपके पास इंटरसेप्ट आ जाएगा। मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट, इसके अंदर मैं लिखता हूँ इंटरसेप्ट, ठीक है। इंटरसेप्ट लिखने के बाद मैं एक स्ट्रिंग बना देता हूँ और इसके बाद मैं वैल्यू को लिखवाता हूँ मॉडल डॉट, मॉडल डॉट इंटरसेप्ट। ये मेरे पास प्रिंट कर देगा इंटरसेप्ट की वैल्यू। इंटरसेप्ट हमारे पास पॉइंट नाइन टू है। अगर मैंने इंटरसेप्ट के अलावा यहाँ पे स्लोप की वैल्यू लेनी हो तो मैं क्या करूंगा, प्रिंट, ठीक है, स्लोप, और स्लोप को ही कोएफिशिएंट बोलते हैं अगर आपको पता हो। मुझे अभी, अ, जो लोग हैं वो कह रहे थे कि स्लोप और कोएफिशिएंट भी हमारे पास आना चाहिए, तो हियर इट इज, ठीक है। And then we can also print the R square value, print R square model dot score. आप मुझे बताएं आप इसका कोरिलेशन कैसा है टिप्स का टोटल बिल के साथ आर स्क्वायर को देखते हुए? वीक कोरिलेशन है, पॉजिटिव है बट वीक। इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारी प्रिडिक्शन होगी वो बहुत ही कम होगी, एक्यूरेट उसकी एक्यूरेसी उसकी कम होगी, ठीक है। अब अगली बात करते हैं प्रिंट। अब इसके अंदर प्रिडिक्शन, हम टिप्स को प्रिडिक्ट करने के बजाय अगर हम इसी मॉडल की पी वैल्यू को प्रिंट करना चाहें तो कैसे करेंगे जी? Let's see errors, not but p values, यहाँ पे पी वैल्यूज नहीं आएगा, इसको मैं अगले में प्रिंट करता हूँ। मॉडल डॉट कोएफिशिएंट है, फिट है, फीचर नेम्स है, प्रेडिक्ट है, स्कोर्स है, सेट पैराम्स है, एनोटेशन है। Okay, set params, I think we cannot see that here.
ठीक हो गया, सही। <clears throat> अच्छा जी, तो यहाँ पे जो पी वैल्यूज है ना उसके लिए हमें मॉडल खुद से जनरेट करना पड़ेगा। साइकिट लर्न के अंदर ये प्रोवाइडेड नहीं है पी वैल्यूज, तो स्टैट्स मॉडल के थ्रू वो मैं आपको बना के दिखाऊंगा, but for now we have to rely on these three things, और उसको हम स्टैट्स मॉडल में जब हम देखेंगे तो फिर हम उसको कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल उसके लिए हम कैसे करते हैं मैं आपको एक दफ़ा दिखा देता हूँ। आपने स्टैट्स मॉडल की एक API होती है जिसके अंदर आप लीनियर Regression को फिट करवाते हैं, and that is something like this, और उसके थ्रू आप पी वैल्यूज को यहाँ पे प्रिडिक्ट कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे स्टैट्स मॉडल अगर मैंने नहीं इंस्टॉल किया हुआ then it will take time, क्योंकि मैंने इसके अंदर नहीं किया हुआ। Conda activate stats models, stats models, the library is something like stats models, और नहीं, conda activate python underscore ml, इसके अंदर करूंगा pip install stats models, models या models ऑलरेडी सेटिस्फाइड मेरे पास है लाइब्रेरी, तो मैं यहाँ पे इसका कोड प्रिंट करता हूँ जो मैंने बिल्कुल चैट जीपीटी से लिया, and I will just exam, um, actually show you कि ये किस तरीके से काम करेगा। स्टैट्स मॉडल की API से हमने एसएम लिया और एक्स और वाई को रैंडमली हमने जनरेट कर लिया। आप अपने एक्स एंड वाई भी यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एसएम का जो फर्दर फंक्शन है हमारे पास OLS यानी कि बेस्ट फिटेड लाइन को लगाने का Regression मॉडल वो लिया हमने और हमने प्रिंट कर दिया उसका पी वैल्यूज। बेसिकली साइकिट लर्न के अलावा भी काफी लाइब्रेरीज हैं जो लीनियर Regression को करती हैं। Stats model is one of them. SciPy के थ्रू भी हो सकती है, आप नमपाई के थ्रू अपना मॉडल भी जनरेट कर सकते हैं अगर आप प्रोग्रामर हैं and you know how it works. तो इस तरीके से ये काम करती है and it should show you P value something like this, ठीक है। तो आपके पास पी वैल्यू आ जाती है। क्योंकि मेरे पास जो एक्स एंड वाई की वैल्यूज डिफरेंट थी, अगर उस पर मैंने ड्रॉ करना है तो मैं यहाँ पे बेसिकली एक्स और वाई जो पुराना है मेरा उसी के ऊपर इसको मैं ट्रेन कर दूंगा और वाई को मैं स्मॉल रखता हूँ जैसे मैंने पीछे भी रखा हुआ है। सो मैं इसके ऊपर वाले सारे रन करता हूँ, रन करने के बाद यहाँ पे करता हूँ तो हमारे मॉडल की पी वैल्यू ये है, सही है।
तो बेसिकली वो स्टैट्स मॉडल की एपीआई के अंदर है, यहाँ पे नहीं है। तो वी विल सी कि इसको किस तरीके से काम करते हैं। मैं इंशाल्लाह इस पे भी लेक्चर के अंदर इसको प्रिपेयर करके लेके आऊंगा, but for now we have to rely on stats model. And इस, इस तरीके से आप सिंपल लीनियर Regression करते हैं और इस तरीके से आप प्रेडिक्शन करते हैं। अब दो चीजें याद रखिएगा, जब भी आपने सिंपल लीनियर Regression पे काम करना है ना, आपके दोनों वेरिएबल कॉन्टिन्यूस होने चाहिए, सही है, और उनका graph should look like this, scattered plot हो, ठीक है। तीसरी चीज, वो एक दूसरे पे डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट का लिंक बना रहे हो। चौथी चीज, उनका कोरिलेशन जैसा भी हो वो वैल्यू अच्छी हो। फॉर एग्जांपल ये पॉइंट फाइव फोर फाइव है ना, it should be more than seventy percent. और उसको वहां पे कैसे लेके आना है, you can remove the outliers, missing values को इंप्यूट कर सकते हैं और, और भी काफी काम कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप सिंपल लीनियर Regression करते हैं। अब इसी के अंदर अगर मैं एक और चीज आपको दिखाऊं, S L R on scaled data, मैं यहीं पे आपको इस वजह से दिखाने वाला हूं ये, क्योंकि आप डेटा को साइकिट लर्न के थ्रू भी स्केल कर सकते हैं। बहुत ही इजी है, एक लाइन के अंदर आपका हो जाएगा। कैसे, यहाँ पे अभी देखते हैं। यहाँ पे हमने क्या करना है, अपने डेटा को स्केल करना है। पहले स्केल करने के लिए स्टैंडर्ड स्केलर आप इंपोर्ट कर सकते हैं from S K learn dot pre processing import, let me see, standard इसी के अंदर आएगा या किसी और के अंदर आएगा, स्टैंडर्ड स्केलर ये हमने इंपोर्ट कर लिया। ये एक स्केलर है, एक मिन मैक्स स्केलर है। ये दो स्केलर आपको याद है ना, ठीक है, इन दो को याद रखना है। स्टैंडर्ड क्या करता है और मिन मैक्स क्या करता है, अगर आपको इनकी गुत्थी समझ आ गई ना तो फ्यूचर आपका इजी है स्केलिंग का। और स्केलिंग Machine Learning की आन बान जान शान सब कुछ है। कैसे, अभी आपको दिखाता हूँ। आपने क्या करना होता है, स्केल, अच्छा मैं क्या करता हूँ, मैं सारे के सारा मॉडल ना नीचे दोबारा से लिखता हूँ, ठीक है, और आपको फिर ज्यादा समझ आएगी। ये मैंने एक्स और वाई यहाँ पे बनाए हैं। अब एक ही कोड के अंदर मैं मॉडल को ट्रेन भी करूंगा, प्रिडिक्शन के अलावा मैं सारे काम करने लगा हूं ताकि आपको समझ आए कि कैसे काम करता है कोड। यहाँ पे import pandas as PD, import numpy as np, import seaborn नहीं, import matplotlib as plt, import seaborn as sns, और यहाँ पे हमने एक और किया था from scikit learn linear regression. ये मैंने एक ही दफा कर ली ना, सिर्फ आपको एडवांस लेवल का बताने के लिए कैसे हम काम करते हैं, आहिस्ता आहिस्ता स्टेप अप करने के लिए। तो इसको मैं कर लिया import libraries. Now we will import the data set in same column, in same cell, load the data. ये मैंने यहाँ पे स्टेप वन लिख दिया अपना, ठीक है। बल्कि स्टेप वन को भी मैं क्लोज कर रहा हूँ, अब आपको मैं पूरा बताने लगा हूँ कि कैसे हम लोग काम करते हैं। ये मैंने डेटा सेट लोड किया, वही काम जो पहले किया था। अब हमने क्या करना है, हमने एक्स को स्केल करना है, एक्स को स्केल करना है। वो कैसे करेंगे? लोड द डेटा के अंदर ही स्केल एक्स कैसे करेंगे, यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ। आपने सिंपली यहाँ पे ट्रांसफॉर्मर यानी कि स्केलर अपना बनाना है। स्केलर इज इक्वल टू, यहाँ पे स्टैंडर्ड स्केलर या मिन मैक्स स्केलर ले आएंगे। मैं पहले मिन मैक्स स्केलर ला के आपको दिखाता हूँ, फिर स्टैंडर्ड स्केलर लाते हैं। अब इसको हम कैसे यूज करेंगे? हाँ जी पुराने बंदों, कोई बता सकता है? बड़ा आसान है जी। जी। जैसे मैंने पहले आपको बताया था कि आपने कोई भी स्केलर लिया है, यहाँ पे किसी भी चीज को अप्लाई करने के लिए आप फिट की कमांड यूज करते हैं। तो आप यहाँ पे लिखेंगे स्केलर डॉट फिट और एक्स के ऊपर लगा देंगे। सिर्फ हम एक्स को स्केल कर रहे हैं, सही है, समझ आ गई बात की। अब स्केल हमने कर लिया, स्केल के बाद आगे क्या काम करेंगे, हमने इस चीज को एक्स अंडरस्कोर स्केल्ड कहना है, या इसको हम एक्स अपडेटेड बता देंगे, इसको एक्स लिख देंगे। इसका मतलब जो पुराना एक्स है ना, वो नए एक्स के अंदर कन्वर्ट हो गया, राइट। अगर आप इसको एक्स स्केल्ड भी लिखें तो आपको बार बार एक्स स्केल्ड यूज करना पड़ेगा, जो एक मतलब हेक्टिक सिचुएशन हो जाती है। तो मैं यहाँ पे एक्स लिखता हूँ। अब देखते हैं, स्केल कर लिया हमने एक्स को, सेम हमने अब मॉडल को ट्रेन करना है। मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे ये वाला मॉडल स्टेप टू का जो हमारा था मॉडल बनाते हैं, फिर फिट करते हैं और फिर बाद में हम देखते हैं कि किस तरीके से इसमें चेंज आई है। ठीक है, मैं यहाँ पे मॉडल बनाता हूँ, create a model, model is equal to linear regression, और यहाँ पे मैं करता हूँ train a model, train a model. अब मैंने क्या करना है, model dot fit is equal to नहीं इज इक्वल टू नहीं, एक्स एंड वाई। अगर मैं यहाँ पे करता एक्स अंडरस्कोर स्केल्ड, तो ये जो मैं मॉडल ट्रेन कर रहा हूँ, मैं अभी स्केल्ड पे नहीं ट्रेन कर रहा, मैं दूसरे डेटा पे ट्रेन कर रहा हूँ। इस वजह से मुझे यहाँ पे लिखना पड़ता एक्स अंडरस्कोर स्केल, ठीक है। क्योंकि मैंने इसको नाम ही एक्स का दिया है तो इस वजह से मैं यहीं पे एक्स ही लिख रहा हूँ। समझ आ गई बात की? अब यहाँ पे देखते हैं आगे क्या करना है हमने। इतना मॉडल हमारा ट्रेन हो जाएगा इस पे एक्स के ऊपर, ठीक है। नाउ वी विल सी कि हमारा क्या एरर दे रहा है। अब let me see, expected 2D array instead of 3D array, scale dot fit x, oh I see. हाँ जी, अब इसको कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं? एक तो तरीका ये है कि स्केल्ड इसके पीछे लगा दें, मतलब यहाँ पे स्केल लगा दें, स्केल आप यहाँ पे उठा के लगाएं और यहाँ पे डेटा जो है वो ट्रांसफॉर्म कर दें फ्रॉम हियर, ठीक है। स्केल टिप्स, टिप्स को स्केल करना है तो आप यहाँ पे लिख देंगे एक्स, नहीं एक्स नहीं, यहाँ पे हम डी एफ टिप और यहाँ पे स्केल फिट डी एफ किसके अंदर टिप। और दूसरा तरीकाकार ये होगा कि आप डेटा को ट्रांसफॉर्म कर दें, ठीक है। ट्रांसफॉर्म कैसे करेंगे, मैं इसको अंडू करता हूँ ताकि आपको जो इजी तरीकाकार है वो बता दिया जाए बजाय इसके। यहाँ पे हमने एक्स वाई किया, इसको रन किया तो ये कह रहा है कि टू डी एरे की एरर आ रही है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ट्रांसफॉर्म <clears throat> डेटा, ट्रांसफॉर्म किस तरीके से करेंगे, बेसिकली हम scale, hopefully it should work now. <clears throat> Let me see, x underscore scale, मैंने सिर्फ इसको डिफरेंशिएट करने के लिए स्केल लिखा है एंड नाउ इट्स ट्रेन। तो ट्रांसफॉर्म से क्या हो रहा है, वो टू डी एरे के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, ठीक हो गया। सॉरी यार, मुझे थोड़ा सा पानी पीने की जरूरत है अभी।
तो ये तरीका जो है ज़्यादा आसान है कदरे, बजाय आप किसी और तरीके से काम करें, ठीक है। और ये तब होता है जब आप डेटा को बाद में स्केल कर रहे हैं एक्स और वाई को, पूरे के पूरे को, ठीक है। हमने ये लगा दिया यहाँ पे। अब आपको एक चीज दिखाने वाला हूं मैं, एक्स अंडरस्कोर स्केल्ड क्या है, डॉट हेड नहीं लगेगा। यहाँ पे आप चेक करें, ये मैंने मिन मैक्स स्केलर लगाया और इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आ रही है, पॉइंट से ऊपर आ रही है, राइट, मिन मैक्स स्केलर की, और जीरो मिनिमम है, माइनस में तो नहीं नजर आ रही है आपको। अगर मैं यहीं पे ये मिन मैक्स स्केलर की बजाय यहां पे ही स्टैंडर्ड स्केलर यूज कर लूं, मैं मतलब इसको स्टैंडर्ड स्केलर बना दूं, अब चेक कीजिएगा क्या होता है। इसको मैं कमेंट आउट कर रहा हूं, इसको रन किया, इसको रन किया, चेक करें माइनस में वैल्यूज आ गई। इसकी वजह क्या है, स्टैंडर्ड स्केलर की रेंज है माइनस थ्री से प्लस थ्री के दरमियान, वो डेटा को माइनस थ्री से प्लस थ्री के दरमियान दरमियान रेंज कर देता है, जितना मर्जी बड़ा डेटा हो, ठीक है। ये मैं आपको बता रहा हूं बेसिकली स्टैंडर्ड स्केलर की मेन प्रॉपर्टी। जो मिन मैक्स स्केलर होता है वो जीरो से वन के दरमियान कर देता है, जीरो से वन के दरमियान। अब यहाँ पे जो साइकिट लर्न के अंदर स्टैंडर्ड स्केलर आ रहा है, ये स्टैंडर्ड डेविएशन की बेस पे उसकी रेंज को बनाता है कि मेन रेंज से कितना डेविएट कर रही है उसकी मीन, ठीक है। इस वजह से अक्सर औकात आपको यहाँ पे फोर भी मिलेगा, फाइव भी मिलेगा, सिक्स भी मिलेगा, और आप चेक करेंगे माइनस फाइव में भी मिलेगा, ठीक है। तो बेसिकली स्केलिंग जो कर रहा होता है वो उसकी वैल्यूज को स्टैंडर्ड डेविएशन की बेस पे स्केल डाउन कर रहा होता है, ठीक है, जो एल्गोरिथम इसके अंदर लगता है। तो you can actually define the range कि माइनस थ्री से प्लस थ्री के दरमियान जाना है, या स्टैंडर्ड डेविएशन की बेस पे उसको आपने डिवाइड करके आगे मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन की बेस पे स्केल करना है। And this is actually scaling based on the standard deviation. सही हो गया। तो यूजुअली जो पॉइंट टू बी नोटेड है यहाँ पे, आपके पास माइनस वैल्यूज आती हैं, नेगेटिव वैल्यूज आती हैं जब आप स्केलिंग दूसरी यूज करते हैं। मिन मैक्स में जीरो से ऊपर जाती हैं वैल्यूज, ठीक है। सो इस वजह से ये दोनों पॉइंट यहाँ पे आपको क्लियर करना जरूरी थे। अक्सर औकात अक्सर एल्गोरिथम के अंदर माइनस वैल्यूज वो एक्सेप्ट नहीं करते, तो मैंने इसी वजह से यहाँ पे इसको अब बंद करता हूँ और मिन मैक्स स्केलर को मैं ओके करवाता हूँ। यहाँ पे आप चेक कीजिएगा, एक्स स्केल्ड को जब मैं लेके आता हूँ तो आपकी वैल्यू जीरो से वन के दरमियान दरमियान है, ठीक है।
तो ये ज्यादा बेहतर होता है मिन मैक्स स्केलर जो है अक्सर औकात। यहाँ पे कुछ और भी कुछ नहीं है, सिर्फ ये दो स्टेप हमने इंट्रोड्यूस करवाए हैं जिसको हम स्केलिंग के स्टेप्स कहते हैं। समझ आ गई बात की? और कुछ भी नहीं किया यहाँ पे। अब हम क्या करते हैं, हम इसकी प्रॉपर्टीज को यहाँ पे प्रिंट आउट करके देखते हैं कि क्या स्कोर्स देता है ये वाला मॉडल हमें। ठीक है, वो कौन कौन सा स्कोर था, यहां से ये तीनों स्कोर्स, ये स्केल डेटा के मॉडल के ऊपर है। अब आप चेक करें आपके पास क्या वैल्यूज आ रही हैं। एक्स अंडरस्कोर वाई नहीं है, ये एक्स अंडरस्कोर स्केल्ड वाई था, यस, 1.24 एंड 5 आ रही है, इंटरसेप्ट एंड स्लोप 1.2 एंड 5। यहां पे हमारे पास आ रही थी 0.92 एंड 0.10, ऐसे ही है। ये तीन के अंदर जो ओल्ड था हमारे पास उसकी वैल्यूज ये थी, ये पुराने की वैल्यूज है हमारे पास। अगर मैं इसको, ये हमारे पास इंटरसेप्ट है 1.24 यहाँ पे नए का, स्लोप हमारे पास 5 की आ गई है। ठीक है, यहाँ पे इंटरसेप्ट 0.92 है, यहाँ पे स्लोप हमारे पास 0.10 आ रही है, समथिंग लाइक दैट। उसकी रीजन क्या हो सकती है? 100 रीजंस हो सकती हैं, मिसिंग वैल्यूज हो सकती हैं, आउटलायर्स हो सकते हैं अभी भी उसके अंदर। अभी पूरा डेटा रैंगल्ड नहीं है। Don't be, I mean don't think about anything कि यहाँ पे हमारे पास डेटा रैंगल्ड है, रैंगल्ड नहीं है अभी डेटा। अब अगर मैं इसी को मिन मैक्स स्केलर की बजाय यहाँ पे स्टैंडर्ड स्केलर कर दूं, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इसको कमेंट आउट करूं और इसको कमेंट इन करके इसको रन करूं, रन करने के बाद मैं इसको दोबारा से कोड को यहाँ पे रन करूं, तो ये हमारे पास स्टैंडर्ड स्केलर की वैल्यूज हैं। ठीक है, ये हमारे पास मिन मैक्स स्केलर की वैल्यूज हैं, ये हमारे पास ओल्ड वैल्यूज हैं विदाउट स्केल डेटा की। तो आपके पास तीनों आ रही हैं, इंटरसेप्ट इसका 2.9 है, इसका 1.24 है, इसका 0.92 है। ठीक है, फिर हमारे पास स्लोप 0.1 है, यहाँ पे हमारे पास स्लोप जो है 5 है, यहाँ पे हमारे पास स्लोप 0.93 है। तो आप समझ रहे हैं वैल्यूज जो है किस तरीके से चेंज होती जाती हैं। अब मैं ये बात नहीं करूंगा कि कौन सी वैल्यूज इनमें से बेस्ट है कौन सी नहीं बेस्ट, उसके बारे में हम बात बाद में करेंगे। For now we have to think about the things के किस तरीके से ये काम करता है डेटा हमारे पास। अब आर स्क्वायर सेम क्यों आ रही है, उसकी रीजन क्या हो सकती है? उसकी रीजन ए ना, एक ही है ना, डेटा स्केल्ड हुआ है लेकिन डेटा की प्रॉपर्टीज तो वही है ना।
डेटा छोटा होके भी उसका लिंक तो डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट वेरिएबल के साथ वही बन रहा है ना, मतलब एक के बढ़ने से जितना दूसरा बढ़ रहा है उतना ही बढ़ रहा है ना वो भी, तो उसकी डायरेक्शन तो वही रहेगी। So keep in mind those things. अच्छा जी, अब मुझे बताएं कि स्लोप और इंटरसेप्ट तो हो गए हमारे कम, बाकी चीजें भी कम होगी। फर्दर हमने स्केल जो एक डेटा किया है, अगर हम y को भी स्केल करें तो क्या हमारा इस पे कोई फर्क पड़ेगा? क्वेश्चन है, इफ वी स्केल y, क्या उसका आर स्क्वायर की वैल्यू पे फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। रीजन क्या है? ओरिजिनल डेटा वही रहता है। स्केलिंग का मतलब है हम सिर्फ उसको छोटा कर रहे हैं, फर्क लिंक तो उसका वही रहना ना, रिलेशनशिप तो वही रहना। सेकंड चीज, इंटरसेप्ट और स्लोप पे फर्क पड़ेगा? चले मैं आपको एक बात बता देता हूँ, बड़ी अच्छी मिसाल से समझाता हूँ। ये लॉन्ग डिस्टेंस वाले मेरी बात गौर से सुनिएगा, समझ तो गए ही होंगे। वो कहते हैं ना कि जितना मर्जी दूरियां हमारी मोहब्बत को जुदा नहीं कर सकती। जाहिर बात है सारे जवान बैठे हैं यहाँ पे, तो मैं ऐसी मिसाल देने से नहीं कतराऊंगा। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में आपका रिलेशनशिप तो स्ट्रांग रहता है, लेकिन वो बातें वो नहीं रहती, समझ रहे हैं ना। खासतौर पे जो मतलब जो मैरिड लोग हैं, जो पाकिस्तान में होते हैं, कभी बाहर होते हैं, कभी पाकिस्तान आते हैं, तो उनके लिए अगर देखा जाए, या अनमैरिड भी हैं जो कपल्स जो हैं बेसिकली, जिनकी एंगेजमेंट हुई पड़ी है, या वो बातें करते हैं, या आपका अपनी फैमिली में किसी के साथ रिलेशनशिप ऐसा है, फॉर एग्जांपल आपके भाई के साथ, आपकी सिस्टर के साथ या मदर के साथ कोई भी रिलेशनशिप है, रिलेशनशिप में दरार नहीं है, लेकिन आप जब दूर हो गए हैं ना तो वो रोजाना की बातें कम हो गई हैं, आपकी स्लोप और इंटरसेप्ट चेंज हो गया, रिलेशनशिप पे कोई फर्क नहीं पड़ा, आर स्क्वायर सेम रहना है। क्या कभी ऐसा हुआ है कि हम मम्मा का रिश्ता बदल जाए आपके साथ? नहीं ना होता। तो रिलेशनशिप में फर्क नहीं पड़ेगा, बट स्लोप एंड इंटरसेप्ट में फर्क पड़ेगा। ठीक है, स्लोप इंटरसेप्ट क्या है? बातें कम हो जाएंगी। ठीक है, बेशक आप कहेंगे जी मैं तो जूम पे लगा रहूंगा, फिर बाहर जाने का फायदा क्या, जूम पे घर पे घर में आके लग जाओ ना। So there are many many things involve in this kind of machine learning tasks. खैर आगे आपको और भी चीजें बतानी है जिसको मैट्रिक्स बोलते हैं, कि हाउ टू फाइंड कि एक मॉडल कितना अच्छा है। अब मुझे बताएंगे कि एक लफ्ज मैंने यहाँ पे बोला मैट्रिक, ये वो वाला मैट्रिक नहीं है कि आठवीं नौवीं के बाद मैट्रिक मैंने कर लिया। We start the spelling as M E T R I C, metric. Metric क्या होता है कि एक मेयार, एक मेयार कायम करना कि कौन सा एल्गोरिथम कितना अच्छा है।
ताहिर भाई कह रहे हैं कि मैट्रिक कर लो आगे खैर है, ये सबसे बड़ा झूठ है दुनिया का। <laughs> आगे पढ़ाई आसान ही है। सो, आज की असाइनमेंट आपकी ये है कि मैट्रिक्स जो होते हैं ना, इनकी जमा जो है वो है मैट्रिक्स। मैट्रिक्स या मैट्रिक्स, <coughs> बल्कि मेरे ख्याल से सिंगुलर ही है मैट्रिक, पता नहीं मैं गलत कह रहा हूँ। खैर मैट्रिक या मैट्रिक्स कोई भी चीज, ये वो वाले मेयार होते हैं जिसकी बेस पे आप मेजर करते हैं कि कौन सा एल्गोरिथम कितना अच्छा है। ये क्लासिफिकेशन के लिए डिफरेंट होते हैं, regression के लिए डिफरेंट होते हैं। इसी वजह से मैंने स्टार्ट में अर्ज की थी कि जब कभी आप Metrics की बात करें या कभी भी कोई Machine Learning एल्गोरिथम की बात करें, you should know what is classification and you should know what is regression. अगर आपको regression और क्लासिफिकेशन का फर्क नहीं पता ना, तुसी कुछ नहीं कर सकते। आप ये भी नहीं अंदाजा लगा सकते कि कौन सी चीज बेस्ट है, कौन सी चीज बेस्ट नहीं है। ठीक हो गया। अब Metrics कौन कौन से हैं? Regression के डिफरेंट है, क्लासिफिकेशन के डिफरेंट है। आपने उनको लिस्ट डाउन करना है कि regression के टॉप फाइव Metrics कौन से हैं एंड क्लासिफिकेशन के टॉप फाइव Metrics कौन से हैं। टॉप फाइव की बात कर रहा हूं जो हर एल्गोरिथम की मेयार को मापने के लिए जरूरी हैं। तो उसके लिए मैं बात करूंगा यहाँ पे। मुझे पता है मैं पांच एल्गोरिथम नहीं पढ़ा पा रहा अभी, क्यों? क्योंकि डायरेक्शन जिस साइड पे जा रही है इस वक्त लेक्चर की, I don't want to mess with that one, ठीक है। तो उसकी रीजन यही है, इसी वजह से मैं आपको अब इंशाल्लाह ये Metrics के बारे में बता दूं and then we will see कि आगे एल्गोरिथम को कैसे हमने करना है। स्क्रीन आपको नजर आ रही होगी मेरी। मैं आपको दो तीन एल्गोरिथम तो अभी पढ़ा के छोड़ूंगा, टेंशन ना लें। थक तो नहीं गए ना आप? अभी तो सारे एक बजा है। अच्छा सारा एक बजा है अभी। जिन लोगों ने सोना है ना वो दिल में कह रहे होंगे बस कर यार। Metrics regression के सेपरेट हैं, क्लासिफिकेशन के सेपरेट होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल सारी तक सीन है, टेंशन नहीं लेनी। मैंने पहले इस वजह से नहीं बताया, आवाम सो जाती है फिर लेक्चर में, आधे बंदे छोड़ के चले जाते हैं। सैरी तक नहीं, मतलब सैरी बनाने तक, सैरी तक नहीं, सैरी बनाने तक सीन है। Regression के जो हैं मीन स्क्वेयर्ड एरर, ये कोई फेमिलियर फेमिलियर टर्म नहीं लग रही मीन स्क्वेयर्ड एरर। ये वही रेजिडुअल सम ऑफ स्क्वेयर्ड है जो हमने आज के एल्गोरिथम में निकाला था। और मैं इसी वजह से इस, इस मौके को गनीमत जान के आपको बताऊंगा कि ये जो हमने सम ऑफ स्क्वेयर्ड रेजिड्यू किया था ना, इसका अगर मीन ले लिया जाए तो ये मीन स्क्वेयर्ड एरर है बेसिकली, ठीक है। उससे क्या होगा, हर पॉइंट की एरर का मीन ले लेना।
मीन स्क्वायर्ड एरर आपको समझ आ गई, मीन स्क्वायर्ड एरर। फिर एक और होता है रूट मीन स्क्वायर्ड एरर। ये क्या होता है भला? सिंपली मीन स्क्वायर्ड एरर का जजर, रूट, अंडर रूट। दो तो आपको Metrics समझ भी आ गए फौरन, है कि नहीं? कि इतना ही आसान है, यहाँ पे दो आता है। अगली चीज फिर हमारे पास आता है आर स्क्वायर। इस पहले को हम बोलते हैं एमएसई। एमएसई की समझ आ गई ना, मेरा नहीं ख्याल आपको भूलेगी अब ये। Mean of all the error distances from point to the line of the best fitted line, ठीक है। ये हो गया रूट मीन स्क्वायर एरर, जिसको हम आरएमएसई बोलते हैं। और आज से आपको टर्म सुनने को मिलेंगी जब भी कभी आप किसी इंटरव्यू में बैठेंगे ना, वो आपको पूछेंगे आपने अपने मॉडल को वैलिडेट कैसे किया। जी मेरे मॉडल की आरएमएसई इतनी थी, फिर बाद में इतनी हो गई। तो ये जब Machine Learning इंजीनियर्स बातें करते हैं वो इस तरीके से करते हैं। तो वो ये नहीं कहते रूट मीन स्क्वायर्ड एरर, वो कहते हैं आरएमएसई इतनी थी, एमएसई इतनी थी। अब आगे आता है आर स्क्वायर। आर स्क्वायर से भी पहले एक और मैं आपको बताना चाहूंगा जिसका नाम है mean absolute error. Mean absolute error ये क्या होती है, कोई बताएगा? आई थिंक वाला ना बताएं, सही वाला गूगल कर लें बेशक। मीन एब्सोल्यूट एरर क्या होती है, गूगल कर लें, कोई नहीं, आपको साथ साथ मैंने एक्टिव रखना है। एब्सोल्यूट क्या होता है?
चलें, मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि मीन एब्सोल्यूट एरर को ना एक दफा सर्च कर लीजिएगा, ठीक है, बहुत आसान है, ठीक है। बेसिकली इसमें होता यह है कि पॉजिटिव वैल्यूज होती है, बट रियल वैल्यूज और एक्चुअल वैल्यूज और प्रेडिक्टेड वैल्यूज का डिफरेंस ही होता है, बट इन अ वे जो डिफर करता है आपके मीन स्क्वायर्ड एरर से, ठीक है। तो मीन एब्सोल्यूट एरर उसी की बेस पे हम आगे फाइंड आउट करते हैं। तो ये आपने खुद से देखना, फिर हम इस पे डिस्कशन करेंगे अगर आपको ना समझ आए, ठीक है। आगे चलते हैं। अब इसके बाद एक और एरर आता है, एक और मैट्रिक है आर स्क्वायर स्कोर, <clears throat> आर स्क्वायर, ठीक है। आर स्क्वायर का आपको पता है रिलेशनशिप बिटवीन टू वेरिएबल्स या रिलेशनशिप बिटवीन फीचर्स एंड आपकी एक्चुअल वर्सेस प्रेडिक्टेड वैल्यूज, ठीक है, कि उसका क्या रिलेशन है। मतलब ये अगर आपकी एक्चुअल वैल्यूज को यहाँ पे ड्रॉ किया जाए, एक्चुअल वर्सेस प्रेडिक्टेड वैल्यूज, तो वो किस तरीके से आपस में एक दूसरे के साथ लिंक्ड बना रही हैं। अगर इनका आर स्क्वायर ज्यादा हो तो इसका मतलब ये है कि दोनों वैल्यूज अच्छे तरीके से मॉडल को प्रिडिक्ट कर रही हैं, ठीक है। सो आर स्क्वायर वैल्यू हमारे पास ये हो जाएंगी। आगे इसके अलावा कौन सा मैट्रिक है जी? ये चार इंपॉर्टेंट है, इसमें पांचवा कौन सा ऐड कर सकते हैं हम? एफ वन स्कोर इसमें आता है। खुदा के बंदो कुछ अकल नू हाथ मारो। <laughs> पता नहीं आप लोग मुझे चेक कर रहे हैं कि इसको पता है कि नहीं, एफ वन लिखते हैं ये फौरन बताएगा। <laughs> चले छोड़े, आगे चलते हैं। पांचवा मैं आपको बताता हूँ, पहले दूसरे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट देख लें। क्लासिफिकेशन के जो इंपॉर्टेंट है, पहला इसमें आता है जनाब प्रिसीजन स्कोर। ये जब हम क्लासिफिकेशन करेंगे आपको फिर समझ आएगी सही तरीके से, मैं सिर्फ आपको बता देता हूँ। Precision score, recall score, F one score यहां पे आता है, एफ वन स्कोर, और इसके अलावा भी काफी हैं। ये कहां से मिलेंगे आपको Metrics? ये आपको साइकिट लर्न की वेबसाइट से मिलेंगे, और इतने बेबहा Metrics वहां पे पड़े हुए हैं ना कि एक मॉडल को स्कोरिंग कैसे देनी है ये उस पर डिपेंड करते हैं सारे के सारे। And now I am going to show you that one. मैं यहाँ पे स्क्रीन को अपनी, अ, यहाँ पे ले आता हूँ। ये हैं जी पड़े आपके सारे Metrics। तो अगर मैं पूछूं तो आई मीन आपके पास ये वाला वेबसाइट का लिंक होना चाहिए।
अब जो मैं मिस कर गया हूँ वो है एक्यूरेसी स्कोर क्लासिफिकेशन का, ठीक है। और ये इतने सारे F one weighted, F one micro, F one macro, मतलब लोगों ने ना Machine Learning इंजीनियर्स ने इतनी लाइनें लगाई हैं ना स्कोर्स की कि बंदे को चूज करना मुश्किल हो जाए, ठीक है। क्लस्टरिंग के अलहदा स्कोर्स हैं, regression के अलहदा स्कोर्स हैं। ये तीन कैटेगरीज यहाँ पे पड़ी हैं। लिंक मैं आपको भी भेज देता हूँ क्योंकि मुझे पता है आपने कहना भाई लिंक सेंड कर दें। ये लें जनाब, आपके कहने से पहले आपको सेंड कर दिया। अब यहाँ पे जो हमारे पास इस लिंक के ऊपर जो काम है इस पे बात करते हैं। तो कॉमन केसेस हमारे पास होते हैं क्लासिफिकेशन का, क्लस्टरिंग का एंड regression का। Regression के अंदर हमारे पास ये वाली एरर्स आती हैं, सॉरी ये वाले Metrics हैं, ठीक है। वेरिएंस होता है, negative mean absolute error, root mean square error, mean square error और बाकी चीजें सारी यहाँ पे आ जाती हैं। अगर आप यहाँ पे जाएं क्लासिफिकेशन के Metrics तो ये भी पड़े हुए हैं सारे के सारे, ठीक है। अगर आप यहाँ पे regression के Metrics पे जाएं तो ये पड़े हुए हैं और हर एक को डिफाइन किया है बाकायदा उन्होंने। अगर यहाँ पे क्लिक करें ना इस लिंक के ऊपर, ये चेक करें, मैंने यहाँ पे regression Metrics पे क्लिक किया और ये सारे के सारे डिफाइंड है यहाँ पे पड़े हुए हैं। आर स्क्वायर स्कोर क्या है, ठीक है, फिर आगे मीन एब्सोल्यूट एरर क्या है, सही है, उसकी इक्वेशन क्या है वो भी सारी। फिर अगर आप देखें मीन स्क्वायर एरर वो भी बताई हुई है। फिर आपको मीन स्क्वायर लॉगरिथमिक एरर भी बताई हुई है। मतलब जारी बात है अपने मीन स्क्वायर का लॉग ले लेना होता है, ठीक है, स्केलिंग करने के लिए। और फिर आपके पास मीन एब्सोल्यूट परसेंट एरर आ रही है। फिर आपके पास इस तरह के और भी काफी मेथड्स हैं जो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है, फॉर regression. अगर क्लासिफिकेशन के देख रहे हैं तो ये पढ़े सारे के सारे, positive recall curve, R O C curve, likelihood फिर आ जाती है, फिर आपके पास एक्यूरेसी स्कोर है, एफ वन स्कोर है, ठीक है, फिर आपके पास डिफरेंट किस्म के प्रिसीजन है और बाकी और भी रिकॉल स्कोर है, प्रिसीजन स्कोर है। ये सारे के सारे मेथड यहाँ पे पड़े हुए हैं और इंशाल्लाह जब हम आगे मूव करते जाएंगे हम इन पे डिटेल डिस्कशन करते जाएंगे। अभी मैं खत्म नहीं करने वाला, give me just one second ताकि मैं आपको मल्टीपल लीनियर Regression यहीं पे बता दूं कि क्या मल्टीपल लीनियर Regression और सिंपल लीनियर Regression में फर्क क्या है। बहुत सादा से अल्फाज के अंदर इंशाल्लाह अभी आपको बता देना, आपने टेंशन नहीं लेनी, यही आपके सामने एक दो लाइनों के अंदर आपको मैं बताने लगा हूँ। ये हो गया था हमारा सिंपल लीनियर Regression। नेक्स्ट पे हम चलते हैं मल्टीपल लीनियर Regression या मल्टी लीनियर Regression। इसको कहते हैं multi linear regression dot I P Y N B. इसमें क्या होता है जनाब, मैंने सेम वही कोड उठाना है सारे के सारा।
कॉपी पेस्ट। यहाँ पे हो क्या रहा है, आप आपने मल्टीपल लीनियर Regression के अंदर x की एक वैल्यू के बजाय दो या दो से ज्यादा होती है, सिंपल, और कुछ नहीं है इसके अंदर, सही है। आपके पास x की वैल्यू जो है वो एक या एक से ज्यादा, ए, दो या दो से ज्यादा होती है, ठीक है, मतलब एक से ज्यादा, दो या दो से ज्यादा। तो अब इसको ड्रॉ कैसे करते हैं फिर, बहुत ही आसान जुबान के अंदर हम इसको देखेंगे और फिर हमारा यहीं पे सेशन एंड हो जाएगा, क्योंकि काफ़ी लोग जो है उन्होंने सुबह को ऑफिस भी जाना होता है, तो मैं सभी को जगा के नहीं रखने वाला, डोंट वरी अबाउट दैट। और हम यहाँ पे इसको देखते हैं अभी, just give me one second. मैं आपको सिर्फ कोड यहाँ पे दिखाऊंगा और आपको समझ आ जाएगी कि कैसे ये काम करता है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे मल्टीपल लीनियर Regression हमारे पास आ गया। अब मल्टीपल लीनियर Regression होता क्या और कैसे काम करता है, इसके ऊपर थोड़ी सी नजर दौड़ाते हैं। मैंने यहाँ पे ये कोड कॉपी किया, बल्कि इसको मैं डिलीट करता हूँ, शुरू से आपको बता देता हूँ। मल्टीपल लीनियर Regression हम इस तरीके से यूज करेंगे और ये बेसिकली एक से ज्यादा लाइनों को ड्रॉ करने की बात को बोलते हैं, लाइक दिस वन, ठीक है। आप क्या करेंगे, एक से ज्यादा लाइनों को भी ड्रॉ कर सकेंगे सेम लीनियर Regression के बेस पे, कलर्स और बाकी चीजों के बेस पे आप उसकी आरओसी और बाकी चीजें भी यहाँ पे देख पाएंगे, ठीक है। इसके लिए अजम्पशन सेम ही है, आपके पास इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वेरिएबल होते हैं और आपके पास एक्स के अंदर एक से ज्यादा वैल्यूज होती हैं। ये मैंने लाइब्रेरीज इंपोर्ट की, जो हमने पहले काम किया था वही काम है, लीनियर Regression इंपोर्ट करनी है हमने, कोई इसमें कोई बड़ी साइंस नहीं है। लेकिन हमने क्या करना है, हमने अब फॉर एग्जांपल मैं एक सिंपल से डेटा सेट पे आपको बना के दिखाता हूँ यही चीज। मैं यहाँ पे डेटा सेट जो है आयरस का डाउनलोड करता हूँ, ठीक है। आयरस का डेटा मैंने यहाँ पे लिया, आयरस का डेटा लेने के बाद अब इस पे लीनियर Regression हम जो है वो लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे नेसेसरी लाइब्रेरीज आ गई आयरस के डेटा सेट के बाद, कौन कौन सी हैं जी, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट हमने करना है यहाँ पे, लीनियर Regression हमने कर लिया और हमने Metrics भी लिया है यहाँ पे जो मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताए थे। ट्रेन टेस्ट स्प्लिट का रोल क्या है इसको मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे देख लीजिएगा हम कर क्या रहे हैं। हमने एक्स के अंदर ये वाली वैल्यूज ली, मैं ट्रेन टेस्ट स्प्लिट को यहाँ से रिमूव ही कर देता हूँ ताकि आप परेशान ना हो, क्योंकि मैं इसको पूरा लेक्चर इसके ऊपर रखा हुआ है तो उसमें आपको बताऊंगा, अभी नहीं मैं बताता। अच्छा जी।
तो हमने क्या किया, डीएफ हमने लोड किया, उसके अंदर हमने एक्स के अंदर एक से ज्यादा वैल्यूज डाल दी, ठीक हो गया। अब आयरस का डेटा सेट क्या करता है, हम एक्स की बेस पे वाई को प्रेडिक्ट करते हैं, और वो भी दोनों न्यूमेरिक ही हैं, तीनों बल्कि, ठीक है। हमने यहाँ पे मॉडल को ले आए, मॉडल को ट्रेन किया, ये हमारे पास लीनियर Regression का मॉडल ट्रेन हो गया। ट्रेन करने के बाद हम इसके जो पैरामीटर्स हैं उनको यहाँ पे इसी तरीके से प्रिंट कर लेंगे। ये हमारे पास इसके इंटरसेप्ट और स्लोप वगैरह आ गए, ठीक है, मॉडल के कोफिशिएंट वगैरह आ गए हमारे पास। क्योंकि हमने एक्स की दो वैल्यूज दी थी, इसी वजह से हमारे पास दो कोफिशिएंट आए हैं। समझ आई बात की? अगर एक्स की तीन वैल्यूज होंगे तो आपके पास तीन आ जाएंगे, यानी कि फीचर्स जितने हैं उतने कोफिशिएंट आपके पास यहाँ पे आएंगे, हर लाइन का सेपरेट कोफिशिएंट। कैसे, अभी आपको दिखाता हूं। अब अगर आपने एक्स की दो वैल्यूज देके तीसरी को प्रेडिक्ट करना है जो न्यूमेरिक है, तो आपको प्रेडिक्शन के लिए क्या करना पड़ेगा, मॉडल डॉट प्रिडिक्ट, और इसके अंदर आपको दो वैल्यूज देनी पड़ेंगी। तो मैंने एक दे दी 5.1, दूसरी दे दी 3.5, तो उसकी बेस पे मुझे तीसरी वैल्यू मिल गई। सेम वही प्रेडिक्शन का रूल जो हमने पहले लगाया था, ठीक है। अब इसके अलावा हम और क्या कर सकते हैं इसमें आसानी पैदा करने के लिए, मैं टिप्स के डेटा सेट पे आपको एक टोटल बना के दिखाता हूँ और उसके ऊपर हम ये काम करके देखते हैं, एंड then मैं आपको यही चीज प्लॉटली के अंदर बना के दिखाऊंगा और उसके ऊपर फिर हम देखेंगे कि किस तरीके से हम इसका पूरे के पूरे मॉडल को चेक कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे हमें इसको रोकना चाहिए और कल को देखना चाहिए, so it's up to us, हम इसको वहां पे कल को भी देख सकते हैं, बट I would suggest कि अगर इसको यहीं पे देख लिया जाए तो बेटर है। जी, क्या प्लॉटली अभी देखनी चाहिए या कल को करें इसको? स्पीशीज को अगर प्रिडिक्ट करेंगे वो क्लासिफिकेशन होगा, स्पीशीज को अगर हम प्रिडिक्ट करेंगे तो वो क्लासिफिकेशन का एल्गोरिथम हो जाएगा। ठीक है, सभी लोग कह रहे हैं अभी होना चाहिए, तो यहाँ पे फिर पाँच मिनट की ब्रेक लेते हैं, क्योंकि अक्सर औकात जो लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं ना उनको नींद आ रही होती है, तो सिर्फ पाँच मिनट की ब्रेक दें, मेरा भी ज़रा गलो थोड़ा सा रेस्ट मिल जाए, तो फिर आपको इन चीज़ों की तरफ लेके आता हूँ। Is it fine?
ओके, पाँच मिनट की ब्रेक है जी हमारी, कोई नहीं सोता पाँच मिनट में इंशाल्लाह, क्योंकि जब जूम की मीटिंग चल रही हो ना तो खुद ही टेंशन रहनी, हाय मेरे सोए हुए का कैमरा ही ना ऑन रह गया हो, माइक ही ना ऑन रह गया हो, तो बड़ी बातें होती हैं। सो सोए कोई ना, इंशाल्लाह पाँच मिनट के अंदर हम वापस आ रहे हैं। मैं अलार्म लगा रहा हूँ उसमें।
ओके जी। <clears throat> बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, I am back. जी, एक क्वेश्चन आया अभी, मीनवाइल मैं उसे आंसर करता हूँ कि आपने ईडीए की वीडियो रिकॉर्ड करके देनी थी। एज यू कैन सी कि मेरी आवाज़ से आपको कुछ पता चल रहा होगा कि I was sick little bit, और जब मैं बीमार होता हूँ तो आवाज़ बिल्कुल ही बंद हो जाती है, पता नहीं क्या होता है मेरे साथ। सो, उसको फाइनलाइज करने के लिए दो तीन स्क्रिप्ट रहते थे मेरे, वो नहीं मैं कर सका अभी तक, and I really I am sorry about that. लेकिन इंशाल्लाह वो जल्द से जल्द आपके अपलोड हो जाएगी ईडीए की बेस पे। और बेहतर ये हुआ है, अल्लाह ताला की जो भी करनी होती है अच्छा होता है कि जिन लोगों ने मुझे ईडीए भेजे हैं ना, अब मुझे अंदाज़ा होगा कि जो उन्होंने भी मिस किया मैं उसको भी ऐड करूं या उनमें से जो अच्छी चीज़ है वो भी ऐड कर दूं ईडीए के अंदर। सो, मेरा प्लान ये है कि किसी एक दिन बैठ के इंशाल्लाह उसको लाइव आपको दिखा भी दूं और उसको करके भी देखें और फिर रिकॉर्डिंग वीडियो भी आपको मिल जाए। सो, <clears throat> इंसान है, कभी भी कुछ भी हो जाता है भाई, तो बस कोशिश मेरी जारी है, इंशाल्लाह उसको मैं कंप्लीट करके आपको दे दूंगा। मैं भूला नहीं हूँ, डोंट वरी अबाउट दैट। ठीक हो गया जी। अब आपके सामने यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ।
कि किस तरीके से हमारा जो है वो मल्टी लीनियर Regression काम करती है। और मैंने सोचा क्यों ना आपको ट्रेन टेस्ट स्प्लिट का कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे बता दिया जाए, ताकि आपको समझ आ जाए कि वो क्या चीज़ होती है, ताकि आपको मतलब ये ना हो कि बाद में जाके समझ आए कि ट्रेन टेस्ट स्प्लिट क्या होता है। यहाँ पे आपको समझ आ गई कि सेपल लेंथ और सेपल विड्थ की बेस पे हम पेटल विड्थ को प्रेडिक्ट कर रहे थे, या हम दो चीज़ों की बेस पे तीसरी को प्रेडिक्ट कर रहे थे, जो दो कॉन्टिन्यूस है, तीसरी भी कॉन्टिन्यूस है। इसमें मल्टी लीनियर Regression इन्वॉल्व है। अब होता क्या है कि अगर टोटल हमारी रोज डीएफ के अंदर अगर मैं डीएफ डॉट इन्फो करूं तो यहाँ पे हमारे पास टोटल 150 एंट्रीज हैं और पांच कॉलम्स हैं, ठीक है। अब 150 में से अगर मैं 80 फीसद डेटा मॉडल को ट्रेन करने के लिए रख लूं और 20 फीसद डेटा मॉडल को दिखाऊं ही ना, वो छुपा के अपने पास रखूं। जब मैं मॉडल को ट्रेन कर लूं उसको बोलूंगा यार आप बता जरा, ये जो 20 फीसद डेटा है इसको प्रिडिक्ट तो कर जरा, क्योंकि हमें उसकी ओरिजिनल वैल्यूज का पता है। जो मॉडल प्रिडिक्ट करेगा हम उसको ओरिजिनल वैल्यू के साथ कंपेयर कर सकते हैं, and then we can measure the accuracy score, या डिफरेंट किस्म के स्कोर्स को हम चेक कर सकते हैं कि प्रेडिक्शन वर्सेस एक्चुअल वैल्यूज का कितना फर्क आया है। से फॉर एग्जांपल अभी मैं आपको ट्रेन टेस्ट स्प्लिट के बारे में बताया, अभी इसको थोड़ा सा इंप्लीमेंट करके देखते हैं, फिर आपको फर्दर और भी समझ आ जाएगा ये किस तरीके से काम करता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लीनियर Regression की छोटी सी एग्जांपल आपको पहले दिखाता हूँ, फिर उसमें हम काम करते हैं। मैं यहाँ पे से पहले एक मॉडल ट्रेन करता हूँ और उसके अंदर ये सेपल लेंथ और सेपल विड्थ का जो सारा काम है वो लेके आता हूँ और हम लीनियर Regression के ऊपर इसको काम करते हैं, ठीक है। यहाँ पे इसे मैं पेस्ट करता हूँ, ये वही काम है जो हमने पहले किया, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट यहाँ पे इन्वॉल्व किया मैंने, ठीक है। और इसके अंदर ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करने के बाद हम डेटा को चार हिस्सों में डिवाइड कर लेते हैं, दो हिस्से एक्स के, दो हिस्से वाई के। सही है, समझ आ रही बात? दो एक्स के, दो वाई के। एक्स के दो हिस्से जो हैं उसका 80 फीसद हिस्सा होगा ट्रेनिंग का, बीस फीसद टेस्टिंग का। सेम वाई का 80 फीसद ट्रेनिंग का एंड बीस फीसद टेस्टिंग का। इसको हम बोलते हैं एटी ट्वेंटी के अंदर डिवाइड करना। आप सेवेंटी थर्टी के अंदर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप इसको कैसे करते हैं, आप ये चार कमांड्स लिखते हैं, X train, Y train, X test, Y set, और इसी तरतीब के साथ लिखेंगे, X train and test, Y train and test. लिखने के बाद आप फंक्शन यूज करेंगे ट्रेन टेस्ट स्प्लिट का, जो हमने इंपोर्ट किया है यहाँ से। लिखने के बाद आप कहेंगे कि एक्स और वाई को डिवाइड कर दो टेस्ट साइज या दूसरा साइज बताने के बाद हम बताएंगे कि पॉइंट टू यानी कि बीस फीसद रख दो टेस्ट साइज, तो ऑटोमेटिकली ट्रेन साइज कितना हो गया, अस्सी। ठीक है, आप यहाँ पे टेस्ट साइज की बजाय ट्रेन साइज भी लिख सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे लिखूं ट्रेन साइज और यहाँ पे लिखूं पॉइंट एट, तो इसका मतलब टेस्ट साइज अब ट्वेंटी हो गया। सो दोनों में से एक चीज आप लिख लेंगे। फिर रैंडम स्टेट, अक्सर औकात यहाँ पे फोर्टी टू लिखा होता है, और इसके पीछे बड़ी एक फनी स्टोरी है। ये आपने देखना है कि रैंडम स्टेट की क्या मतलब है, ठीक है, कि रैंडम स्टेट जीरो या फोर्टी टू क्यों लिखा जाता है। सही है, मैंने इसको स्प्लिट किया। अब आप करेंगे क्या, मॉडल को ट्रेन वाले डेटा पे मॉडल करेंगे, फिट करेंगे, ठीक है, ट्रेन ट्रेन दोनों पे, और जो प्रेडिक्ट करेंगे आप टेस्ट पे करेंगे। सही है, क्यों करेंगे ऐसा मैं अभी आपको बताता हूं। मैं इसको रन करता हूं, रन किया, ये मेरे पास रन हो गया। नाउ आई कैन सी कि इसकी स्लोप और इंटरसेप्ट क्या है। मैं यहीं पे एट द एंड इसकी स्लोप और इंटरसेप्ट प्रिंट कर देता हूँ, जैसे मेरे पास पहले आई थी। ठीक है, अब मैं क्या करता हूं, मैं यहां पे अपना स्कैटर प्लॉट ड्रॉ कर सकता हूं सिंपली। कैसे ड्रॉ करता हूं, जैसे हमने पिछली वैल्यूज को किया था ना scatter plot draw like this. अब हम यहां पे करेंगे प्लॉट करो स्कैटर को y versus y underscore predict. क्यों हम कर रहे हैं ये? <coughs> क्योंकि model dot predict x x test जो है वो y प्रिडिक्ट ही तो है ना। हम इन दोनों को रन करेंगे, ये क्यों एरर दे रहा है अब ये देखते हैं हम। Let me see, <coughs> x and y must be of the same size. यहां पे आना है y test, sorry for that, y predict and y test. Let me see, yes, ये जो बीस फीसद डेटा था ना, ये y प्रेडिक्ट यानी कि प्रेडिक्टेड वैल्यूज, y टेस्ट यानी कि ओरिजिनल वैल्यूज। अब इन दोनों का फर्क कैसे आपको फील होगा, आर स्क्वायर की वैल्यू की बेस। समझ आई बात की कि नहीं? अब यहां से हम आर स्क्वायर भी निकाल सकते हैं, और यही वजह है कि जब भी आप एवेल्युएट करते हैं किसी मॉडल को तो आप ट्रेन टेस्ट स्प्लिट में उसे कन्वर्ट करते हैं and then you do something like this. R square को आप y test and y predict की बेस पे, y test and y predict, यानी कि ये जो हमने ड्रॉ किया है ना यहाँ पे, इसकी बेस पे आप मॉडल के स्कोर्स फाइंड आउट करते हैं जो ये आ रहे हैं आपके सामने। अब समझ आई है कि आर स्क्वायर क्यों जरूरी है। ये वाला आर स्क्वायर आपको बताता है आपका मॉडल कितना बेस्ट परफॉर्म कर रहा है। अगर ये पॉइंट एट है ना, इसका मतलब है कि आपकी एक्चुअल वैल्यू और प्रेडिक्टेड वैल्यू बहुत क्लोज हैं।
अगर मीन एब्सोल्यूट एरर आपकी कम है तो इसका मतलब आपका actual value versus predicted value का एरर बहुत कम है, ठीक है। समझ आ गई बात की आप? और ये डेटा हमने ट्रेन किया है अस्सी फीसद पे। आप यहां से इसकी ट्रेनिंग चेंज भी कर सकते हैं, सत्तर और तीस पे भी कर सकते हैं इसको। मैं सत्तर और तीस पे करता हूं तो यहाँ पे वैल्यूज देखिएगा मेरी, ये तीस फीसद डेटा यहाँ पे आ गया। Now you will see the change, यहाँ पे फौरन से चेंज आ गई, बयासी फीसद एक्यूरेसी होगी। इसका मतलब क्या हुआ कि डेटा ज्यादा देने से एक्यूरेसी कम हो रही थी। अब और कम करके देख लेते हैं, फिफ्टी फिफ्टी करके देख लेते हैं। बिस्किट भी आपने खाए होंगे बचपन में, फिफ्टी फिफ्टी, चेक करें, सेवेंटी नाइन होगी। इसका मतलब कि डेटा का ज्यादा कम होना आर स्क्वायर को कम ज्यादा नहीं कर रहा, but there are some other factors involve in that. तो मैं इसको एटी या सेवेंटी फाइव पे ले जाता हूँ, पॉइंट सेवन फाइव पे ले जाता हूँ। अब चेक करते हैं, now the accuracy is eighty three percent. कौन सी एक्यूरेसी नहीं, मैं सॉरी एक्यूरेसी नहीं, आर स्क्वायर वैल्यू। इसका मतलब एक्चुअल वर्सेस प्रेडिक्टेड पे ट्रेन मॉडल अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। डेटा कम है अभी हमारे पास, ठीक है। तो ये तीन चीजें यहाँ पे आती हैं। इसके लिए मैं एक नोट आपको दूंगा कि why what happens when R square is high. जब आर स्क्वायर हाई होता है इसका मतलब यह है कि एक्चुअल वर्सेस प्रेडिक्टेड वैल्यूज दोनों का क्लोज रिलेशनशिप है, यानी कि अगर एक्चुअल ज्यादा थी तो प्रेडिक्टेड भी ज्यादा थी, अगर एक्चुअल कम थी तो प्रेडिक्टेड भी कम थी, वो दोनों आसपास हैं। इसका मतलब एक और क्या हुआ कि आर स्क्वायर की वैल्यू ज्यादा हो तो बेहतर है, कम हो तो नुकसान है। On the other side what happens when mean absolute error and RMSE are high, ठीक है। अगर आपकी ये दोनों वैल्यूज हाई हों तो इसका मतलब है कि आपका मॉडल अच्छे तरीके से ट्रेन ही नहीं है, सही है, और इसको हम नॉट फिट कहते हैं, सही हो गया। और इसके अंदर ओवर फिटिंग एंड अंडर फिटिंग के कुछ कॉन्सेप्ट हैं जो हम आगे वाले आने वाले दिनों में देखेंगे कि what is over fitting and what is under fitting, ठीक है। तो ये दो दो कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताने थे। एंड देन अब एक और एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं, और ये बहुत ही अच्छी एग्जाम्पल होगी आप लोगों के देखने के लिए। मैं सिर्फ आपको कोड दिखाऊंगा, बाद में ये लाइन ऑफ ये जो पूरी फाइल है ये मैं आपको सेंड भी करने वाला हूँ, so don't worry about anything. ये पूरी की पूरी कोड की फाइल आपको मिलने वाली है, सही है। जो समझने वाली बातें वो मैं आपको बताता हूँ। ये इस चीज का आपको पता है ये क्या है। यहाँ पे मैंने सिंपली क्या किया है, डेटा डाउनलोड किया है, किसका, टिप्स का, और मैंने एल एम प्लॉट बना दिया है, लीनियर मॉडल प्लॉट जो हमने पहले भी बनाया था, और मैंने कुछ प्लॉट को इस तरीके से लेबल्स देके यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है।
ठीक है जी। तो मल्टी लीनियर Regression के मॉडल को आप इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, राइट। हो गया ड्रॉ यहाँ पे। अब आगे चलते हैं। आगे हम क्या करेंगे, हमने बेसिकली एक मॉडल को ट्रेन करके उसके ऊपर पूरा काम करना है। उस मॉडल को किस तरीके से ट्रेन करेंगे अब हम देखते हैं। पहला काम, यहाँ पे मैंने ये पूरा कोड लिखा। अब इसको मैं आपको समझाता हूँ ये क्या है। हमने सीबॉर्न की लाइब्रेरी यहाँ पे की, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट किया, लीनियर Regression किया और तीन के तीन Metrics कर लिए, जो पहले हमने काम किया सेम वही। डेटा हमने टिप्स का लिया। अब यहाँ पे मैंने टोटल बिल और साइज के साथ साथ स्मोकर का कॉलम भी लिखा। स्मोकर क्या है हमारे पास, एक नॉन न्यूमेरिक वैल्यू। तो मैंने वही सारा कुछ लगा के मॉडल को ट्रेन करना चाहा तो मेरे पास कुछ इस तरीके से एरर आ गई। क्यों? क्योंकि could not convert no into some float values. तो इसी को हम आगे लेके चलेंगे। For now you should know कि जब हमारे पास दो या दो से ज्यादा एक्स की वैल्यू न्यूमेरिक हो तो हम मल्टी लीनियर Regression लगा सकते हैं। अगर न्यूमेरिक नहीं है उनको आप न्यूमेरिक बना के भी मल्टी लीनियर Regression, Regression बना सकते हैं। But for now I will stop here. उसकी रीजन ये है कि आपको ये देखना है कि हाई वैल्यू कितनी हाई होनी चाहिए एमएसई की और लो वैल्यू कितनी लो वैल्यू होनी चाहिए। हम स्मोकर को येस और नो को कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं ये चाहूंगा कि उसको नेक्स्ट डे में लेके चलें, क्योंकि मैं इनकोडिंग वहां पे आपको सिखाऊंगा कि हॉट इनकोडिंग क्या होती है, लेबल इनकोडिंग क्या होती है, और इस तरह की इनकोडिंग की टाइप्स के मद्देनजर रखते हुए हम किस तरीके से डिफरेंट चीजों को, अ, चेक कर सकते हैं और रिवर्स इनकोडिंग क्या होती है। इनकोडिंग की टेक्निक्स जो है वो सारी की सारी हम वहां पे देखेंगे और उसके बाद हम चेक करेंगे कि हम किस तरीके से तीन किस्म की चीजों को ड्रॉ कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे आपको एक लास्ट चीज दिखाऊं कि सिर्फ आपको दिखाना है, कोई इसमें समझने वाली बात नहीं है। इस तरीके से आप मल्टी लीनियर Regression को थ्री डी प्लॉट के अंदर भी लेके जा सकते हैं, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। और ये थ्री डी प्लॉट को हम अंडरस्टैंड भी करेंगे किस तरीके से हम मल्टी लीनियर Regression को ड्रॉ करते हैं और कौन-कौन सी लाइन कहाँ कहाँ पे कट कर रही होती है, ठीक है। और ये प्लेन हमने बेसिकली ड्रॉ किया है किस्म का, और हम इस, इनको देखेंगे कि स्मोकर और नॉन स्मोकर किस तरीके से यहाँ पे इफेक्ट कर रहे हैं, ठीक हो गया। And then we will see कि किस तरीके से सारा काम करता है। आपको सिर्फ तीन चार पॉइंट्स यहाँ पे बताने थे। <clears throat> कि इंटरप्रिटेशन क्या होती है और चीज़ों को किस तरीके से हम आगे मूव करेंगे। एंड then यहाँ पे जो हमारी हॉट इनकोडिंग और इनकोडिंग वाली चीज़ें वो कल को देखेंगे और इंशाल्लाह पोलिनोमियल Regression भी कल को देखेंगे। मैं यहाँ पे स्टॉप इस वजह से कर रहा हूँ, मुझे पता है कि हमने पांच एल्गोरिथम करने थे। एल्गोरिथम करवाने का मसला नहीं है, मैं अभी आपको करवा सकता हूँ, बट the thing is कुछ लोगों ने ऑफिस जाना है सुबह को और कल को हम सेम टाइम पे ग्यारह बजे बैठेंगे और इंशाल्लाह अगर आप कहते हैं तो इससे भी पहले बैठ सकते हैं। फॉर मी इट्स फाइन, क्योंकि आ, मेरे पास टाइम है अभी ये तीन चार दिन, और आप बता दें अगर आपने कुछ करना है ऐसा वैसा तो हम टाइम पे बैठ के उसको जल्दी फिनिश कर लेंगे ताकि आपको रात को जागना ना पड़े। मैं यहाँ पे अपनी स्क्रीन को स्टॉप करता हूँ और यहाँ पे मैं जो लाइव स्ट्रीम है उसको भी स्टॉप करता हूँ। बाकी जिसने इस कोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन लेनी।